ओ आ गया है फिर से देखो। एक ही लक्ष्य है अब तो। हर जुबां पे ये लफ्ज चढ़ा है। हो जश्न ये सबसे बड़ा है।
हाँ जी, तो पाकिस्तान अपनी बेस्ट क्रिकेट खेलता है जब वो कॉर्नर टाइगर हो जाते हैं। कुत्तों की तरह मार खाई है कॉर्नर टाइगर्स ने।
तो तौबा पार्लिमानी लफ्ज आपने तौबा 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 तौबा
कभी कॉर्नर तो कॉर्नर टाइगर्स को
तौबा
दुम्बों की तरह, चलो छोड़ दो, दुम्बों की तरह मार खाई है, बोरी में बंद करके मारा जाए।
तौबा तौबा। सर मुझे एतराज है, दुम्बी कर रहे हो, दुम्बा ना करें, दुम्बा माइंड करें।
तो पाकिस्तान की bowling attack one of the best in the world, wow, one of the best in the world. नब्बे run Shaheen Shah Afridi.
Number one ICC ODI bowler.
हमारी किस्मत में यही है भाई, number one batsman of the world when we talk about the ranking, performance बल्ले से कोई सिग्निफिकेंट परफॉर्मेंस नहीं।
हाँ,
अभी ये दो चार दिन पहले शाहीन शाह अफरीदी बना है number one bowler of the world, दस ओवर नब्बे रन, मोस्ट एक्सपेंसिव
सेंटनर छक्के मार रहा है, सेंटनर।
नब्बे run Shaheen Shah Afridi, number one batting and bowling, कमाल है भाई।
भाई ये ये टी शर्ट उतार दो
ये कॉर्नर टाइगर्स नहीं, ये मेरा ही कसूर है, लोग कह रहे हैं कि मेरे पे डाल देंगे। भाई मेरे शर्ट पहनने ना पहनने से क्या होता है
भाई, मैं उतार दूं
भाईजान, आप ये उतर ही गई है भाईजान, शर्ट भी उतर गई है, पैंट भी उतर गई है,
भाई, भाई मैं नहीं, मैं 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 नहीं, मैं सुथन उतारने की बात कर रहा हूँ, आप शर्ट की बात कर रहे हैं। भाईजान वो टांग बेंगलुरु में टांग दी है हमारी पैंट शर्ट उन्होंने, वर्ल्ड्स बेस्ट बॉलिंग अटैक।
पैंट और शर्ट दोनों ही उतर गए, तो शर्ट भी और पैंट भी बस पता नहीं क्या क्या उतर गया। ये है भाई बॉलिंग हमारी,
यार अब मुझे गुस्सा नहीं आ रहा, मुझे हंसी आ रही है।
ये बॉलिंग है कॉर्नर टाइगर्स। जब इनको एक मौका मिलता है, एक इनको हल्की सी भनक मिलती है कि भाई ये वाला मैच मस्ट विन है, डू और डाई, तो ये अपने अंदर से बेस्ट निकाल के लेके आते हैं।
तो फिर ये लपटते हैं, झपटते हैं।
ये बेस्ट है बेशर्मों का, ये बेस्ट है,
भाई इनसे अच्छा इंग्लैंड कर रहा है, अठतीस में दोनों ओपनर आउट कर चुके हैं
ये बेस्ट है जनाब इनका। पाकिस्तान का बेस्ट कब निकल के आता है? जब मस्ट विन गेम हो, जब इनको पता हो कि भाई इस मैच में नहीं किया तो बस गए, तो उस मैच में बेस्ट निकल के आता है। 401 रन बोर्ड पे डोल डाल दिए, 401।
सिर्फ।
ये इस इस बॉलिंग लाइनअप के खिलाफ दस पे नब्बे, दस पे बयासी हसन अली, एक आधा मिल गया शुरू का विकेट, बाद में गुड परफॉर्म।
न्यूजीलैंड ने हिस्ट्री अपनी क्रिएट कर दी। कौन में आउट हो गया? वो रो रहा है कोने में बैठ के कि मैंने क्यों नहीं किया।
दस में पचासी हारिस रऊफ, वो बच्चा अच्छा कर गया दस में साठ, जहाँ बोर्ड पे चार सौ एक लगा हुआ है, वसीम दस पे साठ दे के गया।
वो भाई बेंच था, वो बेंच रहा है।
चा, चा, चाचा आठ पे पचपन दे गया भाई। चाचा जो कि पार्ट टाइमर है, जिसको उनको पता भी था कि इस चाचे को हमने टारगेट करना है, उनका जो चाचे को छोड़ो, भतीजों और भांजों को, भतीजों को पकड़ लो।
वो आगा को पकड़ा ना दो में इक्कीस,
तो ये जनाब आलम है हमारी बॉलिंग का। देखें अच्छा खेला, बहुत ही बेहतरीन खेला Rachin Ravindra, what a talent he is, absolutely world class.
तीन सौ हो गए वर्ल्ड कप में, तीन सौ।
तीन सौ, पांच सौ के पार रन।
अभी चौबीस का नहीं हुआ वो, it's not twenty four yet.
ये ऐसा अंगूठा हमारे वालों का क्यों नहीं टूटता जैसा विलियमसन का टूट गया था, तो वापस आया है तो ऐसी फॉर्म में।
Ninety five, unlucky unlucky.
जिसका अंगूठा टूटा हुआ है वो नेट से खेल के आ रहा है, और ये जो through out the world cup खेल रहे हैं इनसे क्यों नहीं ऐसा खेला जाता? हमारे वालों को भी दो तीन अंगूठों पे गेंदे मार दो। और कोई ऐसा ओवर नहीं है जिसमें चौका नहीं, चौका दो चौके, एक चौका दो चौका, अभी आपको बताते हैं। तो जी मोहसिन अली साहब, ये हमारी वर्ल्ड क्लास बॉलिंग।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून, सत श्री अकाल, नमस्कार। देखिए ऑनेस्टली स्पीकिंग पाकिस्तान की बॉलिंग को बचा रहा था नसीम शाह, वो प्रेशर डालता था पिछले एक साल से, ये छुपे हुए थे। वर्ल्ड क्लास बॉलिंग एक ही है, अगर आप सारे वर्ल्ड कप पे नजर डालें वो है इंडिया की। कोई उनका कोई कंपैरिजन ही नहीं है। मुझे नहीं समझ आ रही इंडियंस क्यों घबरा रहे हैं, किस चीज से घबरा रहे हैं। पाकिस्तान की देखें आज आप बाबर को, सच्ची बात यह है कि पूरे टूर्नामेंट में बाबर की मां बहन होती रही, हालांकि बाबर बैट से मार खाता रहा, चले किसी जगह कप्तानी भी माड़ी रही, लेकिन इन बॉलरों ने आज तो उसने मूव्स भी अच्छी की, फील्डिंग भी सही लगाई, बॉलिंग चेंजेस भी फर्स्ट क्लास की। अब आपका मेन बॉलर नब्बे खाए, दूसरा हा हू टूर्नामेंट के सबसे ज्यादा छक्के खा गया आपका हारिस रऊफ। वर्ल्ड कप 2023 के सबसे ज्यादा छक्के हा हू एक्सप्रेस।
और रमीज कहता था वो मां ने पुत्र ही नहीं जमा जो इसका पुलर हुक पे, आज भी उसने इतना लंबा छक्का मारा ना रचिन रविंद्रा ने।
हाँ जड़ा इनू छिक्का मार जावे। हाँ जी, हाँ हाँ, तौबा तौबा। तो जो कसर थी वो फिलिप्स वगैरह ने पूरी की। एक बॉलर था आज पाकिस्तान का जो नजर आया वो वसीम जूनियर था, जो राइट एरियाज में बॉल कर रहा था। साठ रन पड़े हैं, लेकिन जहां चार सौ रन हो वहां दस ओवरों में छह की एवरेज के साथ तीन बड़ी विकेटें। तो आप वसीम जूनियर को 180 की पार्टनरशिप जो रचिन और विलियमसन की थी, it made, जितनी तारीफ करें रचिन रविंद्रा की उतनी ही कम होगी। दो महीने पहले अगला सब छोड़ छाड़ के इंडिया अपने घर, घर है उसका, यही बेंगलुरु उसका घर है, उसके वालिद साहब यहीं के हैं। वो आया, उसने प्रैक्टिस की, दो महीने दिल लगाया, ऊपर वाले ने करम नवाजी का पहाड़ उस पे नाजिल किया। तीन तीन सौ, जब पूरे न्यूजीलैंड में कोई नहीं कुछ कर रहा, तीन तीन सौ अकेले रचिन रविंद्रा लगा गया।
ये
मैं समझता हूं विलियमसन बहुत बदकिस्मत है, पिचानवे पे आउट हो गया, उसे सौ करना चाहिए था।
लेकिन ये बात आप देखें काबिले गौर, ये रचिन रविंद्रा में भी ये बात है और विलियमसन में भी। विलियमसन कहा वो दो चार सिंगले लेके सौ नहीं कर सकता था। उसने कहा कि भाई दे मारते साढ़े चार, रुकना नहीं चाहिए ये जो।
भाई पीछे उन्हें पता था ना, चैपमैन है, फिलिप्स है, मिचेल है, वो मारेंगे।
हाँ, उसने उ, उसने कहा कि भाई ये वाला जो काम जिस गेयर में हम जा रहे हैं वो गेयर हमने रिवर्स नहीं करना, और ये आगे गेयर तोड़ तोड़ के फेंक दो, सौ आते आए नहीं आता ना आए, छक्का मारते हुए आउट हो गया पचानवे पे।
अंदाजा लगाए कि कोई, कोई ओवर नहीं, कोई ओवर शाहीन और हारिस रऊफ, हसन अली, कोई एक ओवर इनका नहीं जिसमें बाउंड्री ना आई।
छियालीस चौके, फोर्टी सिक्स बाउंड्रीज, आठ छक्के, पचास ओवर का मैच है, छियालीस चौके खा रहे हैं।
छक्के आप आखिरी ओवर में छक्का सेंटनर मार रहा है, वसी, वसीम जूनियर को भी सेंटनर छक्का मार रहा है, हसन अली को छक्के पड़ रहे हैं, हारिस रऊफ ने तो इतना बड़ा छक्का खाया कि छक्कों की दुनिया हिल के रह गई है। वो सारे आ गए वहां बेंगलुरु के बाहर के, हाय हमारा नाम मत लो, हमारा कोई कसूर नहीं, छक्के के नाम चेंज करो। तो भाई ये हाय हाय तो होगी जब आप इस तरह। और ये मिक्की आर्थर का मैं आपको एक बड़ा नजम सेठी और शकील शेख दोनों सुनो, नहीं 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 मैं आपको इसकी नहीं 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 मैं ये मैच ही बताना चाह रहा हूं ना भाई आपको।
इसकी टाइट करें इसकी सिक्योरिटी। और छोड़ो शेख में को यार, मैच पे बात करो। हाँ,
Mickey Arthur's recent coaching stints 2021 Sri Lanka out of World T twenty first round, Dambulla Aruwa finished last in Lankan Premier League, Derbyshire failed to win a single county championship match in Division 2 पूरे 2023 2023 Pakistan for the first time in history lost 4 consecutive matches. Nobody in Pakistan is talking about this. This Mickey Arthur the beer or not a single Pakistani coach.
और इसके और इसके गोडे गिट्टों में बैठ गए थे कि खुदा का नाम है आ जाओ।
Najam Sethi, Najam Sethi इसके पांव पकड़ रहा था कि यार हमारी मां बहन करवा पूरी दुनिया क्रिकेट में।
पचास ओवर,
ये नजम सेठी जिसे आपने केयर टेकर लगाया।
पचास ओवर, पचास ओवर के मैच में, पचास ओवर के मैच में छियालीस चौके, आठ छक्के। ये है जनाब आपकी वर्ल्ड क्लास बॉलिंग।
कोई ऐसा ओवर नहीं है कि जिसमें उन्होंने कोई किस्मत में कोई ओवर होगा जिसमें चौका नहीं आया। एक चौका एक में अगर अगर एक में नहीं लगता चौका, अगले में वो दो या तीन मार देते चौके।
अट्ठावन बाउंड्रीज है ना सीधी सीधी।
पूरे शुरू के दो तीन ओवर में शायद के छह से नीचे रन आउट रन रेट था। उसके बाद थ्रू आउट the innings सवा छह, साढ़े छह, सात, साढ़े सात और एंड पे आठ भी पार कर गया, आठ भी पार कर गया, चार सौ एक रन बोर्ड पे डल गए।
आठ आठ
ये हमारी बॉलिंग है।
वर्ल्ड क्लास।
और वो कहां गई वो एनर्जी, वो पैशन जो कि वो भी इनके साथ आपने लोगों ने ऐसे ही एसोसिएट किया हुआ। आज दूध का दूध पानी का पानी हो गया के जी जब इनको थोड़ी सी भिनक आती है, थोड़ी सी ये स्मेल करते हैं कि जी अब हमारा चांस बन रहा है, तो इनके अंदर से निखर के ऐसी परफॉर्मेंस आती है कि पूरी दुनिया हैरान और परेशान हो जाती है।
जी जी।
तो जी ये अंदर से निखर के परफॉर्मेंस आई है कि पूरी दुनिया क्या हैरान और परेशान हो गई है। और ये, ये न्यूजीलैंड वाले भी कह रहे हैं कि यार ये वो टीम है कि जनाब जिसने मस्ट विन गेम खेल रही है हमारे खिलाफ, वो भी आपस में हंस रहे होंगे डग आउट में।
चार सौ उनतालीस रन दे चुका है Haris Rauf, the match winner of Mickey Arthur. चार सौ उनतालीस run, four hundred and thirty nine run conceded by the Shotokan, the judoka, the one and only Mr. Haris Rauf.
ये हम लोग ही बेवकूफ हैं कि जो हल्की फुल्की सी कोई इतनी सी बात में खुश हो जाते हैं। इनकी औकात ही नहीं है, इनकी परफॉर्मेंस ही नहीं है, ये इस काबिल नहीं है कि इनको सपोर्ट किया जाए।
भाई जनाब परसों बहुत खुश थे, ये देख नहीं सके आपको खुश।
इस परफॉर्मेंस के साथ match after match, match after match, match after match.
चले 402 आज chase कर लेंगे, फिक्र ना करें। 48 ओवरों में मैच खत्म हो जाएगा, या तो ऊपर ही से खत्म हो जाएगा या तो <laughs> ये
ए देखें विलियमसन आउट होया, रचिन आउट होया, उसके बाद यार चलो शायद कि इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के साथ थोड़ा सा कमबैक किया था, शायद कि कर लें। अब एक स्टेज एंड पे ऐसी आ गई थी लाइव मैन में कहते मारो इनको और मारो, <laughs> ये इसी काबिल है, और चौके मारो और छक्के मारो इनको। इनके जो पर्सनल ग्लोरी के पीछे पड़े होते हैं, दस दस ओवर में इनको मारो सौ सौ run. Shaheen Shah Afridi most expensive bowler Pakistan की तरफ से वर्ल्ड कप में, जिसने अभी वो फूफा का ही रिकॉर्ड उसने तोड़ा है, सतासी उसने दिए थे, ये नब्बे दे गया।
माशाल्लाह।
आप कभी भी किसी बुमराह के लोग बोलते हैं, can, can you even imagine even in your dreams that Bumrah would ever go for 90 runs in a 10 over, uh, spell?
वो शाहिद अफरीदी मिला है ज़का अशरफ से, कोई नहीं, कप्तान आ जाएगा वो।
Ever?
सोच भी नहीं सकते आप।
भाईजान उसने तो अभी तक पूरे वर्ल्ड कप में 90 शायद कंसीड ना किया हो।
हाँ। सोच भी नहीं सकते आप कि बुमराह कभी नब्बे रन देगा दस ओवर में। नेवर। और यहाँ पे हमारे नंबर वन ताजा ताजा रैंकिंग में आया जी कल परसों ही नंबर वन। न्यूजीलैंड ने बोला जो सबर करो, तू पहले तो इसे ही पकड़ो ना, सबसे पहले तो इसे ही पकड़ो, ये जो भी नंबर वन पे है पहले तो इसी लंबे नीचे लटाओ जरा इसको।
तुझे हम नंबर वन बनाते हैं।
दस ओवरों में नब्बे मेन बॉलर है यार, कोई शर्म हया होती है। वो जुल्फों वाली सरकार ने इन सब के मुंह पे लानत भेज दी है कि यार ऐसे परफॉर्मेंस होती है, ये इस तरह की बॉलिंग होती है।
अच्छा धूप निकली हुई है, उनकी बॉलिंग हल्की है, तुझे क्या, मैं तो समझा ओवरकास्ट कंडीशन है, सारा दिन धूप रही है रिजवान साहब, ये तो अभी देखना उनके स्पिनर जो है क्या करेंगे।
बारिश का बारिश का इम्कान था, उन्होंने रनों की बारिश कर दी है, उन्होंने चौकों और छक्कों की बरसात कर दी है,
सही बात है, और वहां से यहाँ भेज दिया ना, कहा ये लो, ये लो बेंगलुरु से तुम्हें थोड़ी बारिश की जरूरत है, स्मोक बहुत है, ये लो पंजाब में बहुत ज्यादा है, ऐ लो।
चौकों की छक्कों की। इस टीम से उम्मीद लगाए बैठे हैं जनाब, इस उम्मीद से। हारिस रऊफ तो उसकी खैर क्या ही बात करनी, इतना कंसिस्टेंट परफॉर्मर हमने पूरे वर्ल्ड कप में नहीं देखा।
तो हर मैच में 80, 70, 80, 90, 60, 70, 60, 70, 80, माशाल्लाह कोई ऐसा मैच नहीं है जिसमें मिकी आर्थर का हाहू एक्सप्रेस ना मार खाती हो।
कोई कोई इतना इतना कंसिस्टेंट कोई कैसे हो सकता है जितना ये कंसिस्टेंट है।
मार कैसे खा सकता है?
अगर दुनिया में किसी ने कंसिस्टेंसी सीखनी है तो वो हारिस रऊफ से सीखे।
पांचों के पांचों पाकिस्तानी बॉलर ने माशाल्लाह कम से कम 50 रन जरूर दिए, 55, 60, उसके बाद जनाब 85, फिर 81, फिर 90।
उसके दो दो ओवर उसको और दे देते, उसके भी पचास हो जाते।
क्या बात है यार। हाँ हाँ, आगा सलमान के हो जाते।
इतना ये कंसिस्टेंट है हारिस रऊफ कि हर मैच में सत्तर, अस्सी, नब्बे और रंग चढ़ गया जनाब शाहीन पे भी।
माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह,
भाई चलो उस पे तो उस पे तो कोई एक्सपेक्टेशन ही उससे नहीं है, लेकिन शाहीन शाह अफरीदी साहब आप किन चक्करों में फिर रहे हैं? बात सही है मोहसिन भाई की, बिल्कुल। इस तरह की टीम का कप्तान अल्लाह किसी दुश्मन को भी ना बनाए।
ना बनाया अमीन, लेकिन कसूर इसी का है, दोस्तियां पाल रहा था, रिश्तेदारियां पाल रहा था।
ऐसा, ऐसी, ऐसी टीम का कप्तान कोई दुश्मन भी ना बने। इस तरह की ये बॉलिंग यूनिट है इनकी। और कैमरा पड़ा डग आउट में, बैठे हुए मुंह लटका के जनाब स्पिनर नंबर वन शादाब, दूसरा जनाब उसामा मीर स्पिनर वन और मुंह पे पेंट करके, और तीसरा वो भी थोड़ी फील्डिंग कर रहा है। स्पिनर्स हैं तो they are good for nothing.
स्पिनर जो है आज उनसे जान छूटी है, जो स्पिन बॉलिंग के नाम पे धब्बा है, पूरे वर्ल्ड कप में कुछ नहीं किया, आज उनसे जान छूटी है तो उनके हिस्से के रन्स इन्होंने आपस में बांट लिए हैं। यार चलो जो उन्होंने नहीं खाने तो हम थोड़े थोड़े हम अपने ऐड कर लेते हैं।
ये पाकिस्तान की हिस्ट्री का मोस्ट एक्सपेंसिव स्पेल है वर्ल्ड कप की, 90 और 85। किसी पाकिस्तानी बॉलर को ऐसी मारनी पड़ी आज,
अभी तो भाईजान दो मिनट पहले तो बताया, दो मिनट पहले तो बताया है कि most expensive spell ever in the history of World Cup by a Pakistani bowler.
मैं वही कह रहा हूं। oh, ये भी रिकॉर्ड है, 46 चौके किसी टीम को नहीं पड़े, ये भी आपके नाम रिकॉर्ड आ गया।
छियालीस छियालीस चौके आठ छक्के, पचास ओवर के मैच में छियालीस चौके खा रहे हैं यार, बेशर्मी की इंतहा पार कर दी यार।
वाह वाह।
पचास ओवरों का मैच है, छियालीस चौके खाए हुए और साथ में आठ छक्के भी, छक्के कम पता नहीं क्यों लग गए। मैं जो इनकी हालत थी, इनको पंद्रह बीस छक्के भी लगने चाहिए थे। तो ये जनाब उम्मीद एक जागी थी हल्की सी, हम कैलकुलेशन करके इधर का ऐसे नहीं तो वैसे नहीं तो वैसे तो नहीं, इनको सुरंग में घुसा के निकालेंगे और फिर किसी नाली के अंदर से निकलेंगे तो पहुंच जाएंगे सेमीफाइनल में। तो मैच कौन जीतेगा इनके अपने मैच ये जीत, कौन सी बड़ी टीम से आपने मैच जीता?
भाईजान आज 55-56 मीटर की बाउंड्री है, आप जरा हौसला रखें।
नेदर
फखर करेगा स्कोर, अब्दुल्ला करेगा, बाबर करेगा, हम जीतेंगे ये मैच, आप टेंशन नहीं लें।
नीदरलैंड को हरा के, श्रीलंका को और बांग्लादेश को हरा के जनाब बस जी कमाल कर दिया। किसी एक बड़ी टीम से मैच आज पड़ा चार सौ चार सौ।
देखिए असल कल्प्रिट जो है ना उस पर कोई बात नहीं करता। ये टीम तीन साढ़े तीन साल से खेल रही है, ये सारे जिम्मेदार हैं, नजम सेठी से लेके ये सब they are equally इक्वली।
और आप जो बात कर रहे हैं ना, देखें तीन सौ चालीस तीन सौ पचास होता तो बिल्कुल बात सही है, ग्राउंड छोटा है, बाउंड्री छोटी है, ऑफ साइड की लेग साइड की और सारा लंबी है।
यार रिजवान मार सकते हैं, बैटिंग लंबी है आपकी, मुझे नहीं समझ आ रही आप क्यों टेंशन ले रहे हैं।
भाईजान चार सौ रन है यार,
भाईजान 400 रन है, कोई बात नहीं। आज या तो आप बहुत बुरी तरह हारेंगे, ये मेरी बात याद रखें, दो चीजें, या तो आप बिल्कुल बैठ जाएंगे या आज आप ये स्कोर चेज करेंगे, ये बात लिख लें आप मेरी। या आप बैठ जाएंगे बुरी तरह या आप ये चेज करेंगे। 10 ओवर फखर खड़ा रहे, आप देखें शुगल क्या लगता है, इनकी बॉल स्पिन करेगी, ये जहन में रखें, आप बॉल स्पिन करेगी।
इनको तो इनको तो सोडी खा जाएगा, सोडी खा जाएगा इनको, देख लेना आप, सोडी इनसे नहीं खेला जाएगा। उन्होंने
सोढी से ज्यादा मुझे सेंटनर से डर है वैसे।
उन्होंने डाला ही सोडी के जनाब जरा सोडा मिक्स करो जाके इन पे आज, सोडी इनसे नहीं।
बहरहाल देखें बात यह है,
तीन सौ चालीस तीन सौ पचास we understand इस मैदान में उस दिन भी तीन सौ सत्तर खाने के बाद पाकिस्तान गेम में टिका रहा एंड तक, लेकिन यार
वो यार ऑस्ट्रेलियन बॉलिंग थी, वो थोड़ी थोड़ी जो है हम घबरा गए ऑस्ट्रेलिया के नाम से, वरना हम कर जाते। मैं आपको बता रहा हूं कि ये पाकिस्तान का रियलिस्टिक चांस है कि ये अगर ऊपर से विकेट ना गिरी, फखर खड़ा रहा, दो सिर्फ इनके पास फास्ट बॉलर है, आप यकीन करें हम इन रोड से यहाँ पे जो एज भी होगा ना वो भी छिक्का होगा। आप थोड़ा हौसला करें, टेंशन ना लें, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं भाईजान, कुछ एजेस भी होंगे, कुछ कुछ एजेस भी होंगी, कुछ कुछ इधर उधर भी जाएंगी, कुछ उधर भी होंगी।
भाईजान स्टेट की बहत्तर मीटर है यार, स्टेट कौन सा साठ मीटर है, पूरा सलकर ही साठ मीटर, स्टेट की तिहत्तर मीटर है, लॉन्ग ऑफ लॉन्ग ऑन की भी सिक्सटी एट सिक्सटी नाइन मीटर है। बस जी कोई इनसे उम्मीद लगानी नहीं चाहिए बंदे को। ये इस तरह की परफॉर्मेंस दिखाते हैं कि बस पूछे मत। बियॉन्ड इमेजिनेशन जी 400 स्कोर्ड ऑन डबल पेस। भाई डबल पेस तो खैर नहीं है, अच्छा बैटिंग पिच है। अब थोड़ा उनके पास स्पिनर्स हैं, थोड़ा स्पिनर्स को असिस्ट भी। हमारा अगर पार्ट टाइमर या आठ में पचपन दे गया जबकि दूसरे नब्बे नब्बे खा गए हैं, तो उनके पास तो उन्होंने आज स्पिनर एक और डाला हुआ है बीच में। बैंकिंग रैंकिंग डजंट मैटर जी, स्किल मैटर। तो स्किल भी इलादा कर दी है उन्होंने, सब कुछ इलादा कर दिया।
तो ये तो हम हमेशा कहते रहे, हमेशा कहा कि मैं ये मानता ही नहीं रैंकिंग। रैंकिंग वो है जो नजर आए, वो होती है रैंकिंग।
पहले एक
जो किताबों में लिखी है वो रैंकिंग मानता ही नहीं है।
एक तो पहले नंबर वाले की रैंकिंग वाले को पड़ गया ना दस में साठ, अब दूसरे दूसरा जो ऊपर से बैटिंग में पहले नंबर की रैंकिंग का है, अब देख लेते हैं वो कितने जौहर दिखाता है यहाँ।
90 भाईजान, 90 बड़ा है उसको, जो नंबर वन रैंकिंग का बॉलर है, 90।
हाँ दस पे नब्बे और ऊपर आप बैटिंग में जो बाबर आजम नंबर वन रैंकिंग पे है, अब देखते हैं कि वो कैसे जौहर दिखाते हैं आज। विलियमसन
पैंतीस ओवरों में करना है ये स्कोर आपने, अगर आपने ओवरटेक करना है न्यूजीलैंड को।
<laughs> आप देख लेते हैं जनाब हमारा बाबर आजम नंबर वन रैंकिंग वाला क्या कर रहा है।
पंद्रह में हम 200 करेंगे, नेक्स्ट पंद्रह में हम 200 करेंगे, इकतीस ओवरों में मैच खत्म।
हाँ,
ऐसे ही लोग टेंशन ले रहे हैं,
बस फिर आंख खुल जाएगी हमारी।
मैं तो जाग रहा हूं।
शुभंकर दास जी कह रहे दिल तो था कल पाकिस्तान जीते और इंडिया से पाकिस्तान का सेमी हो, पर दिमाग ने वर्ल्ड कप से पहले ही बोल दिया था कि नहीं और इंडिया साउथ अफ्रीका न्यूजीलैंड तो सेमी में जाएंगे, later included Australia four team.
लो जी बारिश शुरू हो गई है तेज।
Bad luck but I think New Zealand is winning this comfortably. बस जी अब आपके सामने ही है कंफर्टेबली, क्या बारिश होगी या तेज। तो ये आप देखें डीएल में वही बात जो हम सुबह कर रहे थे, अगर तो इन्होंने मॉडेस्ट टोटल पे रोक लिया, अगर बारिश आएगी तो पाकिस्तान की फेवर में चला जाएगा, लेकिन अगर वो साढ़े तीन सौ के पार निकल गए तो बारिश के बाद जो भी इक्वेशन आएगा उनके ही फायदे में जाएगा।
तो अभी आप देख लेना जो डीएल मेथड अगर कब बारिश रुकेगी क्या होगा सिलसिला, जब डीएल मेथड रुकेगा तो आप देख लेना इक्वेशन फिर क्या होता है।
वो हमें फायदा होगा रिजवान साहब, हमें फायदा होगा। जितने कम ओवर होंगे आपकी टीम देखे पचास ओवर तो खेलती नहीं।
हाँ।
People asking me why I am so chilled, because देखो ऑनेस्ट टू गॉड पाकिस्तान है इसलिए सपोर्ट कर रहा हूँ, अदरवाइज इन पे बोल बोल के वो जो देखिए मैंने तो पूरी जिंदगी इनको कवर किया ना, मैं तो इनको एक एक को जानता हूँ कि कौन सा तुर्रम खान कहाँ बैठा है, कौन सा नन्हे खान कहाँ है।
हाँ। इनके
तो ब-, आज उछलने दें जिसने उछलना है। मैं आपको ईमानदारी से बताऊं, सिर्फ पाकिस्तान करके मैंने कहा यार चलो, लोग वैसे ही फतवे मुझ पे, जहां फतवे लगाने चाहिए वहां नहीं लगाते, मेरे पे फतवे लगा देते हैं।
आयुष गर्ग, आयुष गर्ग क्या है जनाब, अ, Simon Doull gave an interesting insight और पीसीबी को एक्सपोज किया कि पाकिस्तान ने 36 मैच खेले हैं पिछले वर्ल्ड कप के और इस वर्ल्ड कप के बीच में इंडिया ने 66 खेले हैं और ऐसी वर्ल्ड कप नहीं जीते जाते। लेकिन बात यह है कि अगर ये
नहीं, इसका एक्सपोज होने से कोई ताल्लुक नहीं है आयुष गर्ग साहब।
मैं आपको कह रहा हूं
ये खेलते हैं हल्की साउथ अफ्रीका, हल्की जिम्बाब्वे, हल्की नीदरलैंड, ये इस तरह के मैच खेल के लोगों को बेवकूफ बनाते हैं।
ये 36 छोड़ के ये 100 भी खेल लेते, इनकी ये नए बच्चों को चांस ही नहीं देते, तो इनकी परफॉर्मेंस यही होनी थी। जब नए बच्चों को चांस नहीं देंगे, वही चले हुए कारतूस उन्हीं को आप चांस देंगे तो फिर यही परफॉर्मेंस होनी है। Mohsin sir, Nawaz unfit to bowl, could have tried him anyways. Nawaz खेल ही नहीं रहा यार, आपको पता ही नहीं है टीम में कि नवाज है नहीं।
नवाज नहीं है भाई टीम में, अमन दावर साहब is not.
Aman the power ji Nawaz playing 11 में नहीं है।
अच्छा बारिश भी हो रही है, धूप भी निकली हुई है, कमाल ही है।
बस
किस, किसी की शादी आज हांडी चाटता था दिल के अरमान, लेकिन मुझे यकीन है पाकिस्तान जीतेगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ।
हमारे अरमानों पे भी पानी बिखर गया। हाँ।
समीर खान एक हजार डॉलर मेरे तैयार रख भाई तू।
भाईजान हमारे बॉलर 150 की गेंद जी स-, उतनी 150 की आती है और 200 की स्पीड से बाहर चली जाती है।
जी भाई। रऊफ नट आउट है रणवीर सिंह साहब 85 के बाद, अभी एक मैच रहता है, आउट कैसे है?
हाँ
नट आउट है,
हाँ, रऊफ पाकिस्तान की तरफ से लीडिंग रन स्कोर 500 रन, ठीक है जी, हो जाएंगे, टेंशन ना लें, आप बस ऑर्डर करें कितना चाहिए, बस मैसेज आप पढ़ते जाएं खुद ही मजे मजे के।
टेंशन नहीं है। अच्छा जी, हाँ
इंडियन फैंस गेम स्टार 70 की बॉलिंग देखने आए थे, cause they have heard the Pakistan is specialist in fast bowling old days. ये देखना है जनाब शाहीन हारिस को जी, ऐसे ही।
वाह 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 जी बिल्कुल ऐसे ही आजकल हम हाँ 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 हाँ
समीर जी बोलो बोलो भाई, टू मच तो नहीं है मेरे भाइयों, और बोलो कहाँ है पैसे जो ट्रांसफर आप करोगे।
भाईजान जैसे आप कहोगे वैसे मिलेंगे, आप, आप फिक्र ना करें, हम नहीं भागते।
आप तो मान लो स्काई प्रेडिक्शन के सामने कोई नहीं टिकता।
और अब बोलो जी मोहसिन भाई, बोलो जी।
हाँ जी बिल्कुल भाईजान, आप जब जब आप जीत जाएंगे ना, या आपने थोड़ा जल्दी मैसेज किया, थोड़ा विकेटें गिर जाती हैं, फिर आप, आप ये मैसेज हमारे पास सेव हो गया। अब आप जरा ये देखना, मैं तो आपको जैसे कहेंगे मनी अपना वेस्टर्न यूनियन या इंडिया या पाकिस्तान जो भी, लेकिन ये जहन में रखना कि अगर आप <laughs> फिर आप बताइएगा बाथरूम में ना घुस जाइएगा। देखिए मैं तो आपके सामने रिलैक्स चिल बैठा हूं।
बहुत रिलैक्स, जब बंदे को कोई उम्मीद नहीं होती ना, वो चिल्ड ही हो जाता है।
नहीं नहीं नहीं, मैं, मुझे यकीन है आज पाकिस्तान जीतेगा, I am telling you.
Mohit Dalvi साहब,
और ये 35 ओवर इन्होंने ज्यादा बताए हैं हमें, हम ये 30-31 ओवरों से ज्यादा जाएंगे ही नहीं, ऐसी की तैसी आज।
हाँ बता, न्यूजीलैंड को पकड़ने की हम बातें कर रहे थे, उन्होंने हमें पकड़ के मार दिया,
तो भाईजान क्या हुआ, अभी हमने बैटिंग कर ली, खत्म हो गया मैच, हौसला रखें यार। आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे न्यूजीलैंड की बॉलिंग ने 20-20 पे आउट किया हुआ बाकी टीमों को।
सारे बॉलर मिस कर गए। शुभंकर दास कहनी, what a selfless team के team, Kane Williamson, he was literally going after every ball and threw his wicket before his 100, as he knew there were many batters to come और utilize his great platform और रीच 400 पे पहुंचे।
जी बिल्कुल, वो फिलिप्स और सेंटनर ने एंड पे ने इंश्योर किया।
और <laughs> और एट that stage वो, अ, मंजरेकर कमेंट्री कर रहा था, नाम उसने किसी का नहीं लिया, लेकिन उसने यही बात बोली जो आपने बोली है कि look at Williamson and look at the other guy Ravindra, 100 का चक्कर ही नहीं है, खेल रहे हैं उसी अंदाज से। नाम उसने किसी का नहीं लिया, लेकिन इशारा जिस तरफ है आप समझ जाएं। जो कह रहे हैं कुछ ऐसे बैट्समैन हैं जो 100 के पीछे पड़े होते हैं, आउट होके चले जाते हैं, रन रेट भी स्लो कर लेते हैं। तो आप जिस तरह खेलते हुए आप 90 पे पहुंचे हैं, उसी तरह आप खेलेंगे 100 भी आ जाएगा। सलाम भाईजान, बकवास bowling, we had hope we will do well, but no hope from this team. Afghanistan is playing better cricket than us.
ये तो बात सच है, अफगानिस्तान हमसे अच्छी क्रिकेट खेल रहा है।
Ah, we don't, we don't deserve semi.
अकदस हुसैन साहब भी गुस्सा करते हुए आगे, हर्षे भोगले कह रहे हैं 8 विकेटें 5 की इकोनॉमी से वसीम जूनियर ने ली है। ये है लास्ट 3 मैचेस में, ये है बॉलर, ये कहाँ था भाईजान? ये पाकिस्तान के पर्ची सिस्टम का शिकार था। मेरा बेटा तेरा भांजा, आज इंजमाम का बेटा फिर खेला है और पाकिस्तान कप में भी अंडा के 3-4 बॉलों में अंडा करके बाहर आ गया। ये, ये है मुल्क, ये वतन इनका।
कल भी रन आउट हो गया था एक दिन।
हाँ जी, हर मैच में यही हालत है उसकी।
अकदस हुसैन साहब क्या कहें इस टीम को यार, अब तो इनको कोई बात करने को भी दिल नहीं करता।
इनको कुछ कहने से ना ऐसे ही अपना बीपी खराब होता है, कुछ के फेफड़े फट जाएंगे।
अब तो मेरे पास न्यूजीलैंड वाली शर्ट नहीं है, वरना मैं अभी वो पहन लेता जितनी इन्होंने मार मारी है।
हैं भाईजान, वो नाराज होते कि भाईजान नहीं हमारी शर्ट नहीं पहनी।
अगले मैच में मैं न्यूजीलैंड की शर्ट ही पहनूंगा।
ओ भाईजान मेहरबानी करना यार, लोग हमारे मत्थे लग जाएंगे यार, ना करना।
This is Pakistan worst fast bowling attack ever. Spinners तो माजिद हैं, उनसे तो जान छुट्टी है, लेकिन उनके
भाईजान छिहत्तर रन फिर भी दस ओवर में आए, इतने ही हमारे उसामा और शदाब भी देते थे, इतने ही, एक आध विकेट ले लेते थे, इतने ही।
हाँ। और विकेट भी विलियमसन की विकेट भी ले गए। ये बॉलिंग अटैक से समी के टिकट नहीं कराची एयरपोर्ट।
नहीं कराची नहीं जाएंगे ये,
इन्होंने इत्थे इस्लामाबाद भेजो जरा, पहले इत्थों होके जान।
नहीं नहीं ये कराची नहीं जाएंगे, ये इधर उधर जाएंगे,
और सुरेश जी कहते don't worry ji, the pitch will help Pakistan to win.
don't worry
Uh, can you uh, please explain bowling of Haris Rauf? What kind of bowling this is?
भाईजान। ये तो आपको मिकी आर्थर से पूछना चाहिए
Not just every match. Don't you have other options? जी
भाई। हमारे पास अदर ऑप्शन वसीम जूनियर था, इन्होंने उसको सिर्फ हा हू के चक्कर में बाहर बिठाए रखा और वो सबसे बेस्ट बॉलिंग कर गया, आ, सबसे बेस्ट।
अच्छा यार, अगर तो आपकी तबीयत पे नागवार ना गुजरे तो वीडियो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दीजिए।
तो लाइक कर
एक तो हमारे बॉलर्स को मार इतनी पड़ रही है, ऊपर से आप लाइक में भी आप
नहीं भाईजान, मेरे साथ मोहम्मद साहब यूएसए से, उनका मैं आपके साथ हूँ। ये पिच मुल्तान की पिच है, आज पाकिस्तान जीतेगा।
ठीक है जी,
मोहम्मद साहब ने अब आपके लिए मैसेज दिया हाँ, अमेरिका से,
ठीक है मोहम्मद साहब, हम तो बड़े यहाँ पे, हमारे तो अरमानों पे पानी फिर गया है और हमें तो ऐसी फीलिंग, हमारी तो ऐसी फीलिंग ही आ रही है, हमें तो ऐसी फीलिंग ही आ रही है।
रेन स्टॉप कवर्स ऑफ। भाई आज हमने ये मैच जीतना है, चाहे जो मर्जी हो जाए। और समीर साहब आप हजार डॉलर और एक सौ डॉलर पिछला ग्यारह सौ डॉलर तैयार रखें।
और सुरेश जी, बात ऐसी है कि वो बहुत अच्छी नजर ही आ रहा है और सारे जो कमेंट्री कर रहे हैं जाहिर है उन्होंने भी यही बातें करनी है। वो इयन बिशप बोलता है कि पाकिस्तान ने अच्छे एरियाज पे पिच तो ठीक है, बैटिंग पिच है, लेकिन इन्होंने अच्छे एरियाज पे बॉलिंग भी नहीं की।
और ये हमेशा यही होता रहा है
और वो बात कर ही रहा था, वो कहते हैं जनाब गुड लेंथ से थोड़ा सा पीछे, बिल्कुल जो विकेट टू विकेट रखें, let the batsman make
mistake.
mistakes और कुछ रन्स जो हैं वो अपनी मेहनत से शॉट खेल के बनाए। इनकी पहली दोनों बॉलर्स ने पहले आगाज ही वाइड से किया माशाल्लाह, वाइड से, और इनकी जो स्पिन बॉलिंग का मसला है वही फास्ट बॉलिंग का मसला है। अच्छी लेंथ पे ये दो से तीन गेंदें फेंक देते हैं, बाकी दो गेंदें कोई लेग पे कोई ऑफ के बाहर। इनकी लेंथ और लाइन और लेंथ में कोई कंसिस्टेंसी नहीं है। ये इतनी इनकंसिस्टेंट बॉलिंग लाइन और लेंथ से करवाते हैं कि बंदा अपना सर पकड़ लेता है कि भाई ये क्या बॉलिंग हो रही है। थर्ड क्लास लाइन और लेंथ को कोई अच्छे दो चार ओवर अच्छी लाइन पकड़ के ये बॉलिंग कर ही नहीं सकते, चाहे स्पिनर हो या फास्ट बॉलर हो। मौसम भाई missed basics, not enough ball on good length. जी सही कह रहे हैं आप, Why are lacking discipline the line length?
भाईजान देखें, देखें देखें भाई, ये आपको पता है, ये सारों को जो बाहर बैठे हैं पता है, नहीं पता तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को और उसमें बैठे अजूबो, इन्हें तो नुमाइश में लगाए, ये ब्रेन यूज ही नहीं हुए, सारे अनयूज्ड हैं, यकीन करें बड़े कमाल के दिमाग हैं ये, टिल्ले टिल्ले कोट, टिल्ले टिल्ले, फलाने की सिफारिश, इसकी सिफारिश, उसकी सिफारिश, वहां से डिपोटेशन पे, वहां से डिपोटेशन पे।
जी डालवी साहब यही बात है। जिस वो कह रहे हैं जी बयालीस बयालीस ओवरों में आज जीत जाएंगे तो रन रेट आपका ऊपर हो जाएगा।
भाईजान पैंतीस इशारिया दो ओवरों में जीतना है हमें, नॉट बयालीस।
Mohsin Bada, yesterday I told you don't consider Afghanistan a mediocre team, but you told uh, you go for Netherlands. Now mark my another uh, Afghanistan beat Australia. Take screenshot.
अच्छा देखिए, सुने सुने सुने, यहीं रुक जाए।
Rajvanshi साहब।
मैंने कभी नहीं कहा कि अफगानिस्तान जो है वो न्यूज नीदरलैंड को नहीं हरा सकती। मैं वो हल्की टीम थी, मैंने नीदरलैंड को इसलिए पिक किया, वरना हर मैच में मैं पीछे देख लें आप अफगानिस्तान को सपोर्ट कर रहा था, इवन श्रीलंका के खिलाफ भी कर रहा था। जो टीम मुझे हल्की लगती है मेरा दिल करता है कि मैं उसको सपोर्ट, मेरे कौन से यहाँ पे पैसे लगे होते हैं कि मुझे डर हो।
भाईजान टॉस जीतकर बैटिंग करनी थी, बैड चॉइस हो गई है।
अनुपम गौतम साहब, ये वेदर जो है उसको बैडली जज करके अब ये ना हो स्पिनर्स हमें ले डूबे।
विलियमसन रचन को आउट करने के बाद पंद्रह ओवर में 140 रन खाए, सैटनर से भी छक्के खाए हैं। Waqar Wasim Aqib must be ashamed today. नहीं वो क्यों अशेम्ड हुए यार?
आकिब तो भाई मामा है नहीं, वकार और वसीम आप कह सकते हैं, आकिब तो बस ठीक ही था।
नहीं, why they would be ashamed?
हाँ
मतलब are they playing? Why they would be ashamed यार, अजीब बात करते हैं।
नहीं, एक रिच हिस्ट्री तो है ना।
शुभंकर दास कहते हैं भाईजान लास्ट मैच में मैंने बोला था चैपमैन मस्ट कम इन और वो फिनिशर है और पाकिस्तान के खिलाफ अच्छा ही करता है हमेशा। ही प्लेड बड़ी जी वो भी बहुत यूजफुल इनिंग खेल के गया। Pakistan could have brought down the momentum but it was a poor decision by Babar to bowl first. जी अब तो साबित हो गया जो बात आपके सामने है।
नहीं, वो ओवरकास्ट अगर नहीं थे तो पागल बा-, अब बीस ओवर का मैच होना है, पाकिस्तान को दिमाग में बीस ओवर रख के खेलना है।
सच बोलो गायब होने का मन है कि नहीं?
और आपकी तबीयत खराब है,
कहाँ है वो बच्चे जो समीर खान को हम्बल होना सिखा रहे थे?
हम्बल रहने का। यार ये पाकिस्तान का मैच है, इंडिया का नहीं। आगे चले।
कह रहे हैं उन बच्चों को कि बेटा प्रेडिक्शन दिमाग से होती है, इमोशन से नहीं होती।
नहीं नहीं, ये आपने कभी दिमाग से प्रिडिक्शन नहीं की, आपको नजर आ रहा होता है ऑन टेबल को, आप उन टीमों पे प्रिडिक्शन करते हैं कि अभी आपने कल सत्तर तीस की हुई है ना, साउथ अफ्रीका नहीं हंड्रेड परसेंट की हुई है मेरा ख्याल। बहरहाल कल की प्रिडिक्शन का मजा आएगा।
I don't know. It was Pakistan bowling और बांग्लादेश बॉलिंग।
ये दोनों उनसे भी हल्की थी हमारी, उन्होंने चार सौ नहीं खाए।
We must also appreciate New Zealand running between the wicket.
Yes बिल्कुल,
Same ना। ओ भाईजान हाथों से वो भाग रहे तो कहते कर दो रन आउट करना है, करना है तो कर दो। एक आधा चांस मिला था वो डायरेक्ट हिट ही नहीं लगी इनसे।
एक आधा कैच मिला था सेंटनर का, वो जरा टफ हो गया आगा सलमान साहब से। देखें ये आपके जो कागजी शेर है ना, आज बुरी तरह एक्सपोज हो गए।
पंद्रह बीस रन, पंद्रह बीस रन जो है वो एक्स्ट्रा भी रनिंग से, सही है बात है, ऐसे ही है जी। मौसम भाई मुझे गायब कर रहे थे, रेज मुझे चक्कर दिलवा रहे थे, अब बोलो भाईजान, अब बोलो किसको चक्कर आ रहे हैं, कौन गायब होने वाला है
अरे भाई रिजबा समीर भाई हम नहीं गायब होते, हमने तो रोज आना है। आप कभी आज I was dead busy in office work, I had to go to the bathroom, I had to lock myself. भाईजान थोड़ा सा हौसला करें, अभी तो मैच शुरू होने दें।
भाई? अभी आप बातें कर सकते हैं,
नहीं अभी कैसे कर सकते हैं जब तक मैच आधी इनिंग्स हुई है।
हाँ आधी हाफ वे स्टेज में आप बातें कर सकते हैं, बस कोई कुदरत का करिश्मा हो जाए कुछ। <laughs> कोई करिश्मा, कोई
आपने 20 ओवर जहन में रख के खेलना है, बारिश आएगी 20 ओवर,
कोई करिश्मा हो जाए, कोई करीना हो जाए,
नहीं नहीं ठीक होगा। क्या आप दो बहनों के पीछे पड़ गए हैं, करिश्मा और करीना यार।
बस मैच ते बढ़ गया।
मैं कहूँ पता नहीं क्या बात करने लगे हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट।
मौसम भाई गिफ्ट कैसे दे, दे, कौन सा भाई गिट्टे कैसे उड़ा दिए बस जी, गिट्टे क्या उड़ाना।
मेरे गिट्टे ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। आप देखें एट this as,
Jaswinder चार सरकार फूफू जी जी भाईजान, हाँ फूफू आज started with Rohit Hasan Shadab and Rauf, आज स्टार्टेड विद रोहित।
हाँ बाबा फूफू ही है आज
ये क्या कहानी यार।
छक्के चुके अजय साहब बता रहे होंगे, ये रोहित के बहुत बड़े फैन हैं।
हम्म। पाकिस्तान ये मैच चेज करेगा, लिख के ले लो जी। दिलो साहब, दिलो साहब
पाकिस्तान करेगा। देखें आज ढिल्लू साहब, ये समीर ने ऐसा गायब होना है, ऐसा गायब होना है कि ये सारी जिंदगी याद करेगा। आप देख रहे हैं, और ये ना आया मैं रोज ईमेल पे लगा रहूंगा, भाई आ जा रे।
एटीट्यूड कहाँ गया राउफ का, आंखें दिखाने वाला।
ओ यार ऐसे ही है वो, कागजी शेर है, कागजी।
रणवीर सिंह साहब ये आंखों से एटीट्यूड अब या तो दीपिका पादुकोण दिखा दिखाती है, नहीं रणवीर सिंह साहब का मैसेज आया है ना यार,
भाईजान आप भेजे उस यार, आप क्या दीपिका करिश्मा करीना क्या हो गया? यहाँ तो मौसम बारिश वाला नहीं है, आपको क्या हो गया भाई?
तो वो रणवीर सिंह साहब का मैसेज जो आया है
रणवीर सिंह साहब परेशान है कि कमिटेड मेरे साथ थी, बाकी काम कहीं और थे।
यार, अब बस एटीट्यूड अच्छा लगता है परफॉर्मेंस के साथ।
जी हाँ।
एटीट्यूड क्या करेगा, उसने, उसने, अ, पहले इसको अपर कट पे चौका मारा है, आगे फिर इसको स्माइल दी है रविंद्रा ने, फिर ये ही मुंह नीचे करके गया वापस बॉलिंग करने के लिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगली गेंद पे उसने वो थर्ड फोर्थ टायर पे जाके छक्का फेंका, ऐसा पुल किया कि बस मजा आ गया।
छक्का मारा भाई। आप बारिश, शुभंकर दास साहब बारिश का भी फायदा नहीं हमें, इनके हो जाएंगे 9 पॉइंट, हमारे होंगे 7 पॉइंट।
बारिश क्यों हो जाए, ये खेलें, ये जितना भी इन्होंने जो करना करें, और ये गेंद और बल्ले का खेल डिसाइड करे कि ये काम पे खड़े हैं। बॉलिंग ने तो बता दिया, बारिश से इनको क्यों, अ, फेस सेविंग मिल जाए।
फेस सेविंग नहीं चाहिए हमें जी, एक पॉइंट मिल गया है। जो बेइज्जती इन्होंने करवाई है बॉलिंग में, बैटिंग करें अब ये।
नहीं नहीं बैटिंग करेंगे।
Sorry to you guys, you guys are supporting this below club level team. मेरा टाइम वेस्ट हो गया जनाब इस रेलू कट्टी पाकिस्तान टीम को देखने पे। फारूक भाई बकवास।
यार देखिए rock star Sagar, we are fools just like Indians are fools, क्योंकि आप भी अपनी टीम को पहले तो बहुत ही बैश करते हैं, फिर साथ खड़े हो जाते हैं। तो ये हमारा भी ये काम है, क्योंकि हमारी रोजी रोटी जो है ना पाकिस्तान को बैश करने से नहीं, अच्छी गेम पे बात करने से है।
सचिन यादव ने मसला पकड़ लिया।
अच्छा
वो कह रहे हैं कि वो गेंद जो शमी को स्पेशल दी जाती है ना, वो वाली इनको नहीं मिली, वो वाली गेंद इनको नहीं मिली, तो ये हो गया।
हाँ हाँ ये बात है। वो वसीम अकरम ने वैसे बताया कौन सी स्पेशल गेंद होती है और कहाँ दी जाती है।
हाँ सर, पाकिस्तान से अच्छी टीम अफगानिस्तान लगी जी।
लगी है, ऑनेस्टली ठीक कह रहे हैं,
वो तो तुरंत साहब वो ना खाते इतने रन यहाँ पे। मैं आपको बताता हूँ, उनका बॉलिंग अटैक बड़ा अच्छा है, वो बहुत हो जाता तो सवा तीन सौ, तीन सौ तीस, पैंतीस पे इससे बहुत हो गया तो, वरना वो इससे नीचे ही इनको पकड़ लेते।
शायद इतने भी ना खाते।
रिजवान भाजी ये उम्मीद नहीं सी पाकिस्तान तो घटिया टीम खेल। बिल्कुल जी खसारिया साहब, ये खसारे जी ने तो ये खसारे जी रहेंगे। खसारा मतलब बोलते हैं कि नुकसान।
डेफिसिट।
सर आप 400 बन गए हैं, विकेट फ्लैट है और न्यूजीलैंड बस ओनली 4 bowler, not much in form bowlers. आज बाबर प्रूव करे कि स्कोरिंग 150, 110 गेंदों पे खेल के तो करे ना यार। ये नंबर 1 की रैंकिंग का क्या अचार डालना है
सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड बराबर कर दिया बाय एन अंडर 25 बैटर
तो खेले। हाँ तो आके खेले ना, किसने मना किया?
523, लेकिन इसने आठ इनिंग्स नहीं है।
जिस दिन ईशान किशन की आँख दिखा रहा था रऊफ, उसी दिन उसका डाउनफॉल स्टार्ट होगा।
सही बात है, बच्चे के ऊपर उछल रहा था।
बस जी, बच्चे ने भी तुम्हारे चौके सही साहू जी। हाँ जी, कल बोल रहे था Pakistan fortune depend only on Shaheen, initial 2-3 over उसको पेल दिया तो पाकिस्तान भी हारेगी। It's hard truth, will lose by 150 run.
एवं डेढ़ सौ रन यार, आप क्या डरा रहे हैं।
Fawad Usman, do you think they are doing it purposely? Babar is laughing after the innings. ना फील्ड में ट्राई, ना विकेट की ट्राई। Where was Rizwan?
Rizwan सो रहा था आज फवाद साहब। देखें ये मुझे भी ऐसा लगता है आप जानबूझ के ना, आप ये कहते हैं ऐसी की तैसी, इनकी इन्होंने पीसीबी ने जो अपना गंद घोलना था घोल लिया। देखो ज़का अशरफ हो या एबीसीडी कोई भी आए, बात वही है कि जब आप अपने माल पानी अपनी औलादों अपनी अय्याशियों में लगेंगे, टीम आपकी है नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर आपका है नहीं।
चौके चौके छक्के लगने के बाद वो जब भी कैमरा पड़ता, जब भी देखता हूँ मैं बाबर को ऐसे ही कर रहा था बॉलर को देख के।
ये क्या गेंद कराई है, ये क्या गेंद कराई है, ये क्या गेंद कराई, यही करता रहता है वो। क्या करे?
तो क्या कहे फिर बॉलर को?
हाँ क्या करे
बॉलर भी तो, बॉलर ने भी तो कसम खाई है कुट खाने की, तो क्या करे बाबर?
तो क्या करे वो? इन्हीं को, इन बेशर्मों की लाइन और लेंथ ही सीधी नहीं है। मैंने इसीलिए तो बोला कि किसी दुश्मन को भी कोई इस तरह की टीम का कप्तान ना बनाए। ये इनकी, खैर कप्तान, मैं उसकी कप्तानी को डिफेंड नहीं कर रहा, वो he is a clueless captain throughout the World Cup हमने देखा है। लेकिन ऐसी जो बॉलिंग, ऐसी टीम, ये बिल्कुल बकवास किस्म की बॉलिंग।
मैच शुरू। चले आज इंशाल्लाह फखर इनके धागे खोलेगा।
मौसम भाई, माजरत भाईजान, बट एब्सोल्युटली 0% चांस है पाकिस्तान का।
नहीं यार शुभंकर दास देखो, नहीं है जीरो परसेंट चांस ना, यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग। देखें आपने बॉलर टारगेट करने हैं, आपने बॉलर टारगेट करना है। बोल्ट को ध्यान से खेलें। मेरी नजर में सेंटनर को अगर ये 40-45 भी करें 10 ओवरों में, विकेट ना दें, आप यकीन करें पाकिस्तान ये फिलिप्स फिलिप्स को पकड़ लेगा और ये रचिन को भी। मसला सिर्फ होगा सेंटनर और बोल्ट का। टिम साउदी ढिला ढिला आएगा, वो विकेटें ले जाएगा अगर बोल्ट ने प्रेशर डाल दिया। सुकून से खेलें, पाकिस्तान जा सकता है करीब।
हाँ, आज तो आज दिल दिल पाकिस्तान भी बज रहा था और, और, पा, और पाकिस्तान की टीम की भी बज गई।
हमारी भी बच रही थी। हाँ।
कोई अब एक्सक्यूज नहीं है कि दिल दिल पाकिस्तान नहीं बजा। ये बहाने ढूँढने में लगा हुआ मिकी आर्थर, इसलिए इसको लेके आए थे। कभी दिल दिल नहीं बजा, कभी जान जान नहीं बजी, जान हमारी निकाल दी है तूने बेशरम आदमी। और कभी कब कह रहा सिक्योरिटी का बड़ा मसला है, हमें बाहर नहीं जाने देते ये वो। भाई तू अपनी गेम अच्छी कर, टीम अच्छी लड़ा, बस हमें यही चाहिए। वापस आ जाना, तुम घूम लेना जहाँ पे घूमना है, घूमते फिरते ही रहते हो।
फखर के अलावा अब्दुल रहमान बहुत सारे आगा है, आगा सलमान है, इफ्तिखार है, इवन Rizwan can.
Best bowler of Pakistan ever to play World Cup, कुछ और सोचना भी नहीं जी, कुछ भी ना सोचना राहुल नायक साहब, और कुछ रह भी नहीं गया। Flat deck weak New Zealand bowling Pakistan can chase it easily. Saurabh Thakur ji देखें 330-40 होता ना, मैं आई वाज उम्मीद रहती, लेकिन ये ना ऊपर के 50-60 रन ऊपर निकल गए, 50-60 रन ऊपर निकल गए।
यार करीब तो जाने दें, आज चेज करेंगे हम इंशाल्लाह।
ICC gave special bat to New Zealand जी। हसन, हाँ जी, आप वो बोलेगा जी स्पेशल बल्ले दिए हैं, बल्ले दे दिए हैं स्पेशल। ऐसी स्टूपिड स्टेटमेंट देते हैं ये लोग। शैम्पू बच्चा बॉल वो भाई बहुत अच्छी, और उसको स्लिंगी एक्शन है, रिवर्स स्विंग भी बीच में मिलता है। आज इतना नहीं मिला, लेकिन उस दिन मिकी आर्थर बोलो जी हमें बहुत रिसर्च करी है बेंगलुरु वाली पिच पे। <laughs> ये रिसर्च किया है इसने, बहुत रिसर्च किया है इसने शर्मा साहब।
हाँ, उसे सब पता है।
मोहसिन भाई ये क्या बोल रहे हैं कि पाकिस्तान या फिर बुरी तरह हारेगा या फिर जीतेगा, ये तो हर एक को पता है। प्रेडिक्शन एक दीजिए, one thing, either Pakistan win और lose, no ifs and no buts.
I'm not bound to your, uh, questions. I told you don't mention my name. I have told you before. You always wait. मेरी पिटीशन एक है, पाकिस्तान जीत रहा है। No ifs and no buts.
I am from Bengaluru, no chance of rain today.
अरे भाई अभी हो रही थी यार।
और थोड़ी सी हुई है, वर्ल्ड क्लास का वर्स्ट क्लास कर दिया, लेवल ही लेवल है जी, बहुत लेवल है जी भाई।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
यहाँ अंडर 19 का मैच था, पाकिस्तान की मेंस टीम का मैच कब होगा?
हाँ ये अंडर 16 थी हमारी, अंडर 19 नहीं 16 थी।
<laughs> ये है ना, वो वो बच्चे नहीं, द-, 22-23 साल वाले नहीं फोड़ दिया पकड़ के इनको। भाई लोग कैसे हो? I literally agree with Mohsin sir, पहले 15 में 100, अगले 15 में 100, फिर इस्लामाबाद वाला, आ, जागा।
जहाज पकड़ ले।
Just kidding, like and subscribe guys, they deserve 1 million subscriber by then.
बनी जी देखो बात ये है, देखें उनके हाथ में भी बैट थे, आपके हाथ में भी बैट है। You have so called world's best bowling, they have two good bowlers. क्या अगर आप उनके तीन बॉलरों को टारगेट नहीं कर सकते तो you have no right to play cricket. Simple is that. भाई 600 रन बने हुए हो, आपने क्रिकेट तो खेलनी है ना, बल्ला तो आपके हाथ में भी है, जाएँ ट्राई तो करें ना।
हाँ
एक ओवर में 5 रन, सारी बॉलें अब्दुल्ला शफीक ले।
तो बाकी कह रहे हैं जी लाइक एंड सब्सक्राइब करें guys, and they deserve 1 million subscribers by the end of world cup.
हाँ वो उसमें हमारा कोई कसूर नहीं है कि अगर ये अच्छा नहीं करते तो।
End of world cup 1 million नहीं तो कोई 6 लाख तो कराओ ना, सब्सक्राइब करोगे तो होगा ना। 1 मिलियन तो चलो जरा दूर है थोड़ा।
यार ये एक टिक पे है इनके, एक टिक करें तो घंटे के बाद 1 मिलियन होता है। क्या बात कर रहे
क्या एक टिक करे।
हैं? सब्सक्राइब का और क्या टिक करेंगे? मतलब है जहां पे एक अरब चालीस करोड़, जहां पे 25 करोड़, जहां पे 20-25 करोड़, जहां पे 4-5 करोड़ हो, उनके लिए कितनी देर लगनी चाहिए? सिंगल ठक और वो गए। बाकी ड्रामों के लिए भी तो टाइम होता है।
पीयूष शर्मा का जनाब मरीज भाई उम्मीद रखे, हौसला रखे बस जी।
क्या कहना यार, पता नहीं आज ये क्यों म-, म-, मतलब मुझे नहीं समझ आ रही ये क्यों इतने टेंस है। मैं रिलैक्स हूँ, बैग पैक है, आप फिक्र ना करें।
बैग पैक लोडेड जी सनी जी। हाँ
आपने कुछ सामान भिजवाना है पाकिस्तान तो हम बताएं।
वो देखें क्वालिफाइड कर लिया एयरपोर्ट के लिए।
फुरकान साहब अभी, ए, दिल्ली अरुण दूर आस
बैटिंग नहीं की, टॉस जीत के फैसल जी कह रहे। Sunil Karwa, I had impression that you are the too harsh on Pakistan team, but today <laughs> match proved that you are right. Despite Indian, I am disappointed.
यार वो हो रहे हैं, आप गलत कह रहे होते हैं, हम कभी भी हार्श नहीं होते।
If anyone knows uh, where is that world in which this Pakistan bowling is the best, please let me know. जी मुझे भी ये बता देना जितेंद्र दी, जितेंद्र जी वो वाली जो है ना वो आपको पता लगा तो हमें भी बता देना।
हम भी ढूंढ रहे हैं।
Hi Mohsin sir, now I am agree with you that Babar Azam should be not be the captain. चलें जी आज जल, जल्दी आ गए।
चलो शुक्र है यार, साढ़े तीन साल बाद कोई तो
नीतीश गाय भाईजान what about excuse of Mickey Arthur, tight security, दिल दिल, नो मैच इन चेन्नई, है वो सब बकवास।
नो आईपीएल नो this, और बकवास करता है।
आईपीएल
अभी मैंने आपको उसकी पूरी सुना दी हिस्ट्री, क्या उसकी हिस्ट्री क्या है,
सतिंदर सिंह जी ने हसन रजा का comment, it was rubbish, simple is this.
पागलपन। वो वसीम अकरम ने अच्छी डोज दी है।
26 extra including 17 wide, not good यार भाई, वाइडे तो ये बहुत ही करवाते हैं। और द ट्रूप्स कह रहे हैं जनाब, अच्छा मोहसिन भाई ये बताएं, you said that you are 100% sure that either they will win or lose miserably.
हाँ जी पूछे, हाँ जी जी जी।
वैसे और कोई रिजल्ट भी होता है?
इन बिटवीन रिजल्ट नहीं होता कि आप नजदीक पहुंच जाते हैं कि उसको रिजल्ट नहीं आप मानते। आप मुझे बता दें, अगर वो रिजल्ट नहीं आप मानते तो आप बता यार पाकिस्तान जीतेगा, छोड़ें। आप अगर ये सुनना चाह रहे हैं भाईजान, ये ले लें, पाकिस्तान will chase it, बस खत्म, टेंशन क्या। रिजवान साहब ने हंड्रेड परसेंट पाकिस्तान को दिया, मैं रिजवान साहब के साथ हूं आज।
मैच से पहले दिया था
भाईजान मैच खत्म नहीं हुआ अभी
ये जो 400 के बाद तो फिर
यार। रिजवान साहब अगर आपकी टीम ने अच्छा चेज किया ना तो I will be very happy. I won't बा बा एंड टां टां।
फखर आज 150 करेगा, बेस्ट स्ट्राइक रेट जी इंडिया। ठीक है जी, करा दें फिर, करा दें आज 150 करा ही दें।
अभी तो उसने एक सिंगल ही किया वैसे।
No umpire will give different ball to New Zealand. बिल्कुल जी ऐसा ही है, ये हमारे साथ ज्यादती चल रही है।
हाँ बिल्कुल,
पुअर कप्तानी, extra seamer with no special spinner in subcontinent.
हमारे पास है नहीं ना स्पिनर स्पेशलिस्ट भाई, किसको खिलाता?
तो स्पिनर कौन है, किसको खिलाते? फुल वो वो फुल टॉसियों को खिलाते, जो स्पिनर्स के नाम पे धब्बा है उनको खिलाते।
उसने सही किया, सही किया मेरे हिसाब से।
हार जाए ये 450 खा ले, वो उनको ना खिलाएं, वो बाहर बेंच पे बैठे, अगले मैच में भी वो बेंच पे बैठे, कोई जरूरत नहीं उनको खिलाने की। They were absolutely pathetic throughout the World Cup. लड़ना तो मैसेज भेजा, लिखा कुछ नहीं परागत सिंह साहब ने।
कौन है भाई?
हैरी अतवाल, मेरी वाइफ बोल रही है कि मोहसिन पाजी आज चिल इसलिए लग रहे हैं कि लगता है कि भाभी जी मेके गई।
मेके गई है
Take it as a lighter mood, love you both.
ਭਾਬੀ ਜੀ, ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਘੀ ਸ਼ੱਕਰ ਪਾਏ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹ ਨਹੀਂ ਗਈ, 31 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕੋਈ ਤਰੀਕਾ ਕਾਰ ਹੈ? ਮੈਂ ਚਿੱਲ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆ ਕੇ
Out out जी,
कौन आउट
एक आउट हो गया है,
है? फिर वो अब्दुल्ला गया होगा। हाँ जी गया।
अब्दुल्ला जी आउट हो गए हैं।
आउट हो गए जी अब्दुल्ला शफीक साहब।
चलो टेस्ट प्लेयर गया, द बेस्ट। और आकिब जावेद ने पूरी, अब देखे बाबर आजम दो ओवर के बाद बैटिंग करने आ रहा है। अब बाबर आजम क्या करे? आहा, वाह वाह वाह, हाय हाय हाय, क्या छक्का चा, what a catch, what a catch.
बहुत ही सुथरा catch look
वो देखो टांग भी उसकी जख्मी है, लंगड़ा है, लेकिन उसने देखो कैच कैसा पकड़ा है।
इंजर्ड है बंदा, बंदा इंजर्ड, इंजर्ड बंदा और कैच देखो,
वाह भाई अब्दुल्ला शफीक, यार इस बाल पे तो रिजवान आप भी छक्का मार देते, खुदा की कसम।
और छक्के को लानत भेजता है, ये इसको कट शट मार देता ऊपर से, दायरे के ऊपर टपा देता, ऑफ साइड पे, पॉइंट पे, कवर के ऊपर से।
और भाई तू आईपीएल में भी ऐसे ही इंजर्ड हुआ था, तू क्यों डड्डू की तरह उछल रहा है?
हम्म।
चलो जान छुटी जी,
जीतने के करीब पहुंच गए हम,
बस अब पीछे आठ रन चाहिए और अस्सी बॉलें रहती हैं।
बस हो गया है। अभी नंबर वन पहले बॉलिंग में आपने देख लिया, अभी नंबर वन आ रहा है बैटिंग में भी, नंबर वन रैंकिंग का बैट्समैन। मौसम भाई, heart break for me, I supported Pakistan today, wanted to have India versus Pakistan semi, but Pakistan balls disappointed. बिना पाकिस्तान के वर्ल्ड कप में मज़ा नहीं। जी एक्स्ट्रा कवर साहब, आप चाहते थे कि रोहित शर्मा भी ऐसे इनको पेले और दूसरा भी ऐसी ठोके, ऊपर से गिल भी ठीक ठाक रन बनाए, कोहली भी। तो अब पता नहीं आपकी ख्वाहिश जो है पूरी नहीं हुई, हम आपसे माजरत चाहते हैं, वरना इन बॉलर्स ने उधर भी इतनी ही मार खानी थी, लेकिन ये इस काबिल नहीं है कि सेमीफाइनल का टैग इनके साथ लगे कि जी पाकिस्तान जैसी टीम सेमीफाइनल खेल गई।
I never said boys played well, never. मैं ये लफ्ज ही नहीं पसंद करता।
केन्या, केन्या रीच दो सौ, दो हज़ार तीन का सेमीफाइनल में, but they vanished after that, they didn't have the bench. Will Afghanistan go the same way? नहीं जी, अफगानिस्तान बेहतर से बेहतर से बेहतरीन होती जाएगी और दे डेवलपिंग यंग क्रिकेटर्स।
नहीं, अफगानिस्तान क्यों जाएगा उस वे पे? आप यहाँ पाकिस्तान का कहते थे कि उनकी दो टीमें गई हैं, अभी दूसरी टीम गई है उधर एशियन गेम्स में खेली है जाके,
ब्रॉन्ज मेडल लिया,
हमें हराया,
सिल्वर मेडल बल्कि लिया। मंगल दास कहें ना,
वो भी बदकिस्मती से सिल्वर मेडल है, बारिश हो गई।
bad luck for Pakistan, rain will be temporary and no little over. Ji match शुरू हो गया जी।
अब तो एक, एक विकेट भी गिर गई है भाई,
Four team is Australia now और I will root for Afghanistan to qualify. हाँ अगर वही, लेकिन अब उनका भी मुश्किल ही हो जाएगा ना, अगर न्यूजीलैंड जीत जाएगा तो फिर आगे फिर आप देख लें।
चौका आया जी। फखर अब आराम से खेल भाई, तेरी मेहरबानी। वो देखे ना टामे टामे लगे हैं, रिजवान अठतीस पे दो आउट से सौ हो गया, स्मिथ और लेबुशैन।
आज आईसीसी ने न्यूजीलैंड को लोहे के बल्ले दे दिए हैं। ये पांडे जी बिल्कुल ऐसे ही है, वो वाली बॉल भी नहीं मिली रही, ऐसे ही है। ये जाहिल लोग थर्ड क्लास बातें कर देते हैं, फिर यहाँ पे आके आ, हमें जवाब देना पड़ता है।
घर पाकिस्तान आज जीता तो आप पाकिस्तान को माफ़ कर देना। जी ठीक है, हाँ जीत गए तो कर देंगे।
जीता तो माफ कर देना।
डीएल टारगेट फॉर 20 ओवर गेंद दो सौ सैंतीस, is it possible? Ji match शुरू हो गया वरुण चड्ढा साहब, बारिश तो एक लम्हे के लिए आई थी। इस बार क्या आप अभी भी वर्ल्ड रिकॉर्ड बॉलर नहीं मानते वसीम को वर्ल्ड क्लास? नहीं, अच्छा इम्प्रूव बॉलर, अच्छी बॉलिंग किया है, इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਕੋਈ ਸਪਿਨਰ ਵੀ ਪ- ਦੇ ਦੇ ਜੀ ਬੈਂਚ ਤੇ ਬਿਠਾ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਤੇ ਤੇ ਅ, ਪਰਾਗਤ ਸਿੰਘ ਲੰਡਨ ਵਾਲਿਓ, ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਸਪਿਨਰ, ਸਪਿਨਰ ਇਸ ਕਾਬਿਲ ਹੈ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਿਡਾਇਆ ਜਾਏ?
भाईजान है स्पिनर तू ते ना ही स्पिनर ठीक है,
ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਜ ਦੀ ਸਪਿਨ ਬੋਲਿੰਗ ਕੀਤੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਗ ਆਊਟ 'ਚ ਵੀ ਬੈਂਚ ਬੈਂਚ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਥੱਲੇ ਪਾਓ, ਘਾਹ ਉੱਤੇ ਪਾਓ ਤੁਸੀਂ। दिस तो बहुत स्मार्ट निकला, वो पतली गली से निकल गया। मोहसिन भाई दिल से चक्कर में फंस गए।
फंस गए। अरे मैं नहीं फंसता समीर साहब, I always play with a big heart.
हाँ हाँ <laughs>
ये छोटे बच्चों की तरह नहीं खेलता मोहसिन।
200 प्लस से नहीं हारता, मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक नहीं करता समीर साहब, जो आपने एंड पे लिखी है।
लिखने दे, लिखने दे, कोई बात नहीं, अभी तो इश्क के इम्तिहान हो रहे हैं।
Refund the amount if Babar gets out before 50। हाँ, नहीं आप 50 करेगा आज होपफुली। वीर जी मेरा, लेकिन हमने आपसे थोड़ी बोला कि आप उस पर पैसे या जुए लगाएँ कि रिफंड the amount, तो जो प्रॉफिट आएगा वो आपने हमें भेजना है, आधा क्या फिर अगर पूरे ही भेजे ना, अगर पूरा हमसे ले रहा है तो।
हाँ, आधा
आपने पूछा जी बाबर करेगा 50, हमने कहा जी ऐसा लग रहा है आज करेगा 50। अब अगर यानी वो कर गया तो जो पैसे आप लगा रहे जहाँ पे जुआ खेल रहे हैं वो आपकी जेब में जाएगा, अगर हार जाएंगे तो आप बोलना, आप कह रहे हैं रिफंड दे देना हमें, हैं बहुत सियाने हो भाई आप। ਵੀਰ ਜੀ ਮੇਰਾ ਮੈਸੇਜ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲਾ, ਅਤਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਈ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਰੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮੈਸੇਜ ਰੁਕੇ ਸੀ, ਹੁਣ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਆ message. Uh, who can play important role as captain in the current 15 squad of Pakistan as Babar is clearly not fit? I think Rizwan को बना सकते हैं काम में से।
रिजवान को ही बनाना चाहिए, ये सरफराज के बस की नहीं होगी। और
अगर आज मैच जिता सकते हैं तो फखर ही जिता सकता है। He has a chance to gain, uh, become hero after 2017 Champions Trophy final.
आज 200 मारे फखर, मजा आ जाए कसम से।
I like his aggression like Jayasuriya. जी
भाईजान बाउंड्रियों को टारगेट करे और टका टक टक टका टक टक लगाए और आज 100 करके भी खड़ा रहे।
अच्छा कहें जी समीर खान साहब जो ना भाई वो प्रेडिक्शन ਦਿਲ ਨਾਲ ਹੀ ਦੇਂਦੇ ਸੀ ड्यूरिंग एशिया कप।
और छोड़े कोई बात नहीं अजय, हमारे पास सब कुछ होता है।
एशिया कप टाइम निकल गया, जज्बात बदल गए।
पुअर Performance.
Only because Pakistan was not allowed to go out from the hotel. Ji yes पिलाई साहब, सुदीप, सुदीप पिलाई सही बोला।
हाँ यार ये आपने सही कहा संदीप, संदीप भाई आपने दिल की बात की।
I feel bad for you guys, this team can't make you happy.
Rock star सागर देखो, ऑनेस्टली स्पीकिंग मेरे को कोई परवाह नहीं होती इन बेशर्मों की।
उससे पार हो गई ये काम
ये रिजवान का मूड खराब हो जाता है तो मेरा भी मूड डाउन हो जाता है।
भाई। ऐसी परफॉर्मेंस पे मैं भी लानत भेजता हूँ। अब, अब मैं आपके सामने आज मैंने भी आगाज ठीक ही किया है, मतलब इतना वो इनसे कोई तवक्को उम्मीद नहीं।
मौसम भाई भाई क्यों खून जला रहे हो जनाब? मैंने लास्ट टाइम भी बोला था कि ये वाली पासिंग टीम डिजर्व ही नहीं करती। नहीं जी, हमने क्या जलाना है खून, जल जला गया जो जलाना था।
नहीं नहीं, we are relax.
Let's hope for the best.
Himanshu Sharma क्या कह रहे हैं?
मैं तो वैसे 9 तारीख को जाना है वापस, मैं इसी चक्कर में था अगर ये आज कोई मोजज़ा हो जाए जीत जाए तो शायद मैं सीट ही आगे करा लूँ। बस इनके ये हालात हैं, इनसे ये इस काबिल ही नहीं है। Let's hope for the best. We cannot say before both teams have batted. Looks like a simple pitch.
ये यही यही बात, यही बात है।
Looks like a simple pitch, लेकिन ये है कि इनमें इतना
स्कोर बहुत ज्यादा है ना बोर्ड पे।
मौसम भाई, it's good to see you stressless. Ji Mishra ji,
I don't take stress my dear brother, no way. मेरी लाइफ में सबसे बुरा दिन था जब मेरे बाप की डेथ हुई थी।
अजय शर्मा, अजय शर्मा साहब फॉलो ऑन तो अवॉइड कर ही लेगा, 200 के लीड पे होता है ना तो उससे के तो पार तो चले नहीं, चले ही जाएँगे। Haris Rauf conceded 469 runs, the most in World Cup. जी वो मैं, मेरी उससे दुआ है कि वो कोई 600 के करीब जाए।
आखिरी मैच में डेढ़ सौ कर जाए।
आ, एक उपाध्याय साहब कह रहे हैं जनाब, these bowlers has destroyed the legacy of pace bowling of Pakistan. I am from India and as a fan I feel bad to see this kind of defensive कप्तानी, कप्तानी बॉलिंग बैटिंग I been third man.
ये Rizwan, इनको ये जहन में रखना है बीस ओवर, ये अगर बीस ओवर वाली चीज ने ना जहन में रखी तो आप वैसे ही हार जाएँगे।
और पाजी इनको सपोर्ट करने पे बेकार है, ऑलवेज डिसअपॉइंट करते हैं जैसे
अरे निंजाज कोई बात नहीं यार, chill and enjoy, don't take stress, always under stress.
अभी अभी क्या आ,
Why we are not playing, हमें कुछ नहीं मिलता इन बेशर्मों की वजह से।
वो पूछ रहे हैं जी वाकई ये पाकिस्तान के बॉलर हैं? अभी सब पूछ रहे हैं, पेंट किया हुआ है इन पे सब्ज रंग का।
नहीं नहीं उधार लिए भाईजान। वो हसन रजा से पूछे ना कि आज बॉल का क्या हुआ, आज तो इंडिया नहीं थी सामने आज,
उसामा को, उसामा को खिलाना था और ऋषभ जी तो
और इतने ही रन वो भी देता है, एक दो विकेटें ले जाता जो आपने छिहत्तर रन दस ओवर में दिए।
मोहसिन सर 25 ओवर तक एक हाँ जी, तो पाकिस्तान टीम
बारह रन है जी तीन ओवरों में,
इस बार किसी और टीम की हार जीत पे डिपेंडेंट रहने वाले चक्कर ही ख़त्म कर देते हैं। आज हम अपनी मदद हम खुद ही करेंगे निकालने में, क्योंकि अ, किसी का एहसान नहीं लेना हमें, खुद ही निकल जाएँगे।
घर जाने में। ठीक है ठीक है,
बिल्कुल जी, आप इसी काबिल हैं कि निकल जाएं आप खुद ही।
People questioning your prediction should understand it can't be 100% always uh, right, but I see most of your predictions are spot on, well thought. जी सतिंदर सिंह साहब, वो जो गलत हो जाए ना वो ज़्यादा याद रह जाती है, मसला ये है। नाजिम साहब कहेंगे क्या आज आईसीसी ने न्यूजीलैंड को एक मैजिक बैट दिया जनाब, और ये
पाकिस्तान को आज कोई और बॉल दी है,
बॉल भी इनको कुछ और दे दिया है। हाँ ये पूछे ना कोई उससे जाके आप। जैन जैदी साहब आप कुछ लिखने के चक्करों में हैं, लिख नहीं पा रहे आप। No reply on my message, Riz bhai. Anyways, we'll wait for the day when Pakistan wins an ODI after Shaheen gets hit without wicket in first spell. Hopefully in this life.
वो पंजा लगाएगा इंडिया के खिलाफ सिर्फ, बस ये तय है।
हाँ, तो बस जी शाहीन ऊपर से अगर आउट ना करे दो तीन तो फिर ये काम बस जी छियालीस उन्होंने मारे हैं तो आप भी कोई पचपन साठ मार दें तो बस फिर काम हो जाएगा।
चौका लें यार आप, छोड़ें। ओए होए, पांचवा ओवर है।
हम्म, जी जी।
ओ my God, मैं समझा चौथा ओवर है।
हम्म, जी जी पांचवा ओवर
छक्का लें यार आप, क्या बात कर रहे हैं यार आप, क्या बात कर रहे हैं आप। समीर भाई घबराना नहीं है, जियो मेरे कुहाड़े आज बेसबॉल खेल रहे। घूम गया बल्ला, आप देखो बैट घूम गया, लेकिन ball within whisker of a second गई है। शाबाश समीर भाई, ये ले छक्का ले आप, ऐसी की तैसी।
गंदी जगह पे गेंद करा के छक्का नहीं, अच्छी बात, मैं चाह रहा हूं इसी लाइन को।
है यार, ये, ये कोई बात नहीं यार, ये क्या बात की गंदी नहीं, ये क्या गंदी गेंद पे ये, ये कोई बात हुई यार।
नहीं नहीं,
ये आप कहे छक्का कमाल का मारा,
छक्का तो बहुत ही कमाल का मारा है, लेग साइड पे डाले गेंद तो इसी तरह ही छक्का मारे, हमने भी इधर ही खाए हैं।
वो देखे चौथे पांचवें रो में गई है। उसको विलियमसन कह रहा है यार भाई कोई मेहरबानी कर यार, तू एक ही कर रहे हैं
विलियमसन कह रहा है खैर है खैर है कोई नहीं, इन्होंने
आज फटे पांडा फखर तू इनके, आज तू दिखा दे तू बेस बॉलर है।
इन्होंने रेज मोहसिन भाई को संभालो, अभी भी पाकिस्तान को जिता रहे हैं।
<laughs>
मोहसिन भाई पाँच हजार की नई बैट लगानी है आपने, पाँच हजार डॉलर की, वो कह रहे
तो डबल करें ना, करें आए आज, आज आपको मैं बताता हूँ खेलते कैसे हैं, ऐसी की तैसी।
हाँ
आप सारों को बहुत खिलाया मैंने
वो कह रहे हैं पाँच हजार की लगानी है आपने।
भाईजान। वो उसमें ए, आपको मैं यार एक तो सिंगल आया भाईजान, what is this. देखिए मिस्टर समीर खान, ये जो बैटिंग होती है ना, इसके कुछ रूल्स होते हैं। मैंने इस पे बहुत काम किया, इसको प्रूव करना मुश्किल है, लेकिन पता है
डॉक्टर डॉक्टर शुभम कह रहे हैं जी मॉर्कल कौन सी ये फास्ट बॉलिंग सिखा रहे हैं?
भाईजान ये वही सिखा रहा है जिस तरह खुद कुट खाता था।
मोहन
ये एक ही दुश्मन है इस टीम का इस वक्त, और वो है नजम सेठी और उसके हवारी। ये सारा उन्होंने, उन्होंने ये हवाले किया इसके।
नहीं नहीं मोहन Mohan, I don't understand why PCB is not serious about uh, the grassroots cricket. People who are serious about the game and country.
should be involved. Rauf is very good bowler, but he needs domestic experience.
भाईजान, he is not a good bowler of 50 overs, for heaven sakes. ये आकिब जावेद, ये सारे, ये कलंदर की पर्चियां, ये मुल्क डिवाइडेड है, हम लोग गली गली में डिवाइड है, आपको नहीं पता। ये अब देखें, मैं सच बोलना शुरू करूंगा तो नई मुसीबत आ जाएगी। मार इस काले को, ये तो दो ही बनेंगे भाईजान मैक्सिमम, नहीं चौका नहीं होता भाईजान, तीन बन जाएंगे ज्यादा से ज्यादा,
चौका ए भाई यही चौका है ना था।
मुझे नहीं लगता तीन भी बने।
मोहन जी आपकी बात में बड़ा दम है। ये जितने पाकिस्तान की टीम में खेलने इनका फर्स्ट इनका फर्स्ट क्लास का एक्सपीरियंस जो है वो ऑलमोस्ट ना होने के बराबर है।
ले चौका ले यार, आप चौका ले।
दो मैच, दस मैच, पांच मैच, छह मैच, इतने मैच खेले हूँ। कोई थोड़ा सा मतलब अगर बंदा कोई डोमेस्टिक में अच्छा खेल के जाए तो कोई बात भी बने, कोई खेले कोई दो चार सीजन, कोई बेल्ट के नीचे पच्चीस तीस मैच तो होए।
यहाँ पे कोई भी दुनिया का बैट्समैन होता तीन रन बनाते, इसने दो बनाए हैं, लेकिन चलो अगली गेंद पे चौका आ गया। It's a good over for Pakistan. छह सात तेरह और चार सत्रह रन आए हैं इसमें।
अभी एक गेंद रहती है तो ये बेशर्म है, नहीं ये ऐड ले आते हैं ना पहले,
नहीं ओवर हो गया, चौका लगा। ओ ये तो बेगैरत है,
गेंद भी नहीं वेखन देंदे। जैदी साहब, जैन जैदी साहब, आप कोशिश में हैं कुछ लिखने की।
क्या कह रहे हैं सैयदी, क्या लिखना चाह रहे हैं?
शाह जी कुछ लिखो तो सही।
आज पाकिस्तान यार जीतेगा, जीतना चाहिए, क्या मतलब है आज जीतेगा
आफ्टर फर्स्ट इनिंग बाबर कुछ रहा तो नहीं गया बा जी, कुछ तो I don't know कुछ रह गया कि नहीं। एक बाउंड्री एवरी ओवर गिव 200 रन, then 200 of दो दो कह रहे हैं जी एक 200 तो पाकिस्तान 50 गेंदों पे कर लेगा, आगे वाला जो हिसाब है ना वो देख ले।
छक्के। यार भाईजान हौसला करें थोड़ा सा भी।
These bowlers really जी आप कितनी बार एक ही सवाल पूछेंगे। न्यूजीलैंड में 400 एट वन, ओए होए होए बहुत जी ऐसे ही।
वन अभी तो भाईजान इश्क हैं।
सलाम अलैकुम रिज़वान मोहसिन भाई।
वालेकुम सलाम।
आज ऐसे फ्लैट ट्रैक पर बाबर आजम और कुछ आ, अनोखा ना कर पाए तो I am afraid we really have to work hard.
अनोखा
जी सही बात है जी, अगर आज आज नहीं तो फिर कब, अभी नहीं तो कभी नहीं। आज बाबर दो सौ, दो सौ, एक सौ पचास बनाएगा, नंबर वन प्लेयर आगे से
इस सऊदी ने को मारनी पड़ रही, साला तीसरा ओवर कर रहा है, चार रन दिए में
पाकिस्तान जीता तो आप मुझे पार्टी दें। जी बिल्कुल जी, आपको पार्टी है
आपको जनाब दो पार्टियां।
बिल्कुल। New Zealand last highest score was versus West Indies squad तीन सौ तिरानवे, वेयर गुप्टिल ने दो सौ चालीस plus. Even if Fakhar is close still I say New Zealand will win. Shubhankar Das ji जाहिर है
यार अभी आप देखें ना, आपने बयान चेंज कर लिया। इवन if for this भाईजान पाकिस्तान जीत रहा है और पैंतीस ओवरों में हमने जीतना है, टेंशन नहीं लेनी।
बहुत अच्छा स्टार्ट मिला जनाब पाकिस्तान को। लव फ्रॉम इंडिया Bobby Sidhu sir.
अच्छा तो नहीं मिला बहरहाल।
आउट हो गया, एक अच्छा क्या मिल गया।
Shame on Asian teams, uh, which is cricket crazy. Only one sports World Cup for India. Only India qualifying in semi-final uh, between. What is impact of losing?
Saudi बहुत चालाक बॉलर है। देखिए पिछले मैच में कुट खाई थी ना, अब मैच फिट है वो,
Why Pakistan performs worst when it comes down to wire? नहीं भाईजान पहले तो अच्छा करते थे, ए, अभी इन्होंने यहाँ पे
अब गंद मार रहे हैं।
पैंतीस ओवरों में। हाँ जी जी King Babar will do it today.
जी जी do it do it do it.
Go Pakistan go.
आज छक्का मारेगा, अभी चौका मारेगा, अट्ठा मारेगा, सिंगल ही किया
Akshay साहब आपके यहाँ हॉटस्टार में देखने नहीं भाई, हॉटस्टार यहाँ पे नहीं चलता
भाईजान, हमने पैसे लगाए हुए हैं।
भाई। क्या शर्मिंदगी है नंबर वन बैट्समैन को रन सठ लग रहे हैं पता नहीं तो पचास का इतना तो टेल एंडर भी कर लेते हैं, कम से कम सौ डेढ़ सौ लगाओ विनिंग पर्पज। जी भाई वो उनकी मर्जी है जो शुभंकर साहब जो लगाना चाह रहे हैं, हम तो एडवोकेट नहीं करते इसको। सर जी ये पाकिस्तान टीम को यहाँ से लेकर पाकिस्तान जाए, लेके जाए पाकिस्तान, ये दुबई जाएगी जैसे पहले पाकिस्तान टीम गई थी। ये काबिल तो इसी के हैं कि ये डायरेक्ट ही आए तो इनकी इज्जत में इजाफा हो। अब देखते हैं गारचा साहब क्या होता है।
चलो सहवाग साहब ने भी कहा सचिन और राहुल द्रविड़ को आदत थी सालों से पाकिस्तान की बॉलिंग को तंग करने की, अब रचिन रविंद्रा ये काम कर रहा है,
हाँ बहुत मारा है भाई। What I am looking for a flight till last fight till last ball. जी राव साहब आ, कोशिश करें कुछ अच्छा करने की, जितना इस पे कुछ फाइट करें, यही बचा है अब। जैन जैदी जी आप आ, कामयाब हो गए, मैं पढ़ता हूँ मैसेज आ गए।
कामयाब हुए। वाह वाह वाह
Riz Mohsin bhai feel very bad uh, with Pakistan team performance. They should play for the pride of the nation and public.
माशाल्लाह।
Give them something to cheer and make them.
तीन over पांच रन एक विकेट टीम सऊदी।
ज, जनाकी रमन
यार अंदाजा लाओ, अंदाजा लाओ
जी रमन साहब कुछ तो इनको थोड़ी सी शर्म हया करनी चाहिए, कुछ तो परफॉर्म करें। मोहसिन भाई, रिजवान भाई please answer.
क्या।
Cricket is unfair for bowlers, glory is for batters always.
हम्म
Can we have four uh, stumps instead of three so that we can balance it out? Unfair for bowlers always. At least we can have four stumps in T20.
भाई ये कौन सी साइंस लेके आए हैं जैदी साहब सैयदी, एक केड़ी कौन कौन सी ये क्या सोच के लेकर आए हैं भाईजान? उसमें दो बाउंसर हो सकते हैं ओवर, आप बॉलर के लिए ये कर सकते हैं, थोड़ी बाउंड्रियां बड़ी कर सकते हैं, और आप कुछ भी नहीं कर सकते जैदी साहब। ये कैसे हो सकता है? कल कहेंगे पांच विकेटें लगा दो, विकेटों का साइज बड़ा कर दो, ये तो नहीं हो सकता जैदी साहब। ये तो 1800 से 2023 तक ऐसा ही चल रहा है। हाँ, बॉलर्स के लिए सख्त रूल्स बन गए हैं बेचारों के लिए, सारे मजे जो हैं बैट्समैनों के हैं, ये मानने वाली बात है।
ज़ैदी साहब ये तो देखें फिर बेसिक जो रूल है वही गेम का ख़राब करने वाला है ना। अब जितने भी रूल चेंज हुए हैं स्टंप्स का साइज़ वही है, लेंथ वही है, ऊपर बेल्स वगैरह जो वो चलो अब लाइट वाली आ गई है। हाँ, एक और मारस।
छक्का लें जी पहली बॉल पे, ऐसी की तैसी इस बोल्ट के नट बोल्ट ढीले कर दे मेरे चैंपियन।
हाँ बोल्ट गुस्सा बोल्ट पे निकल रहा
और वो खुश इमाम हो रहा है। और तूने जिंदगी में छक्का मारा कभी इमामुल हक? वैसे मारा
है। हाँ मारता है कभी कभार।
साल डेढ़ साल में एक आध।
हाँ
वाह
हाँ ठीक है, मारे आउट शाउट भी हो गए तो ठीक है, जो भी है कोशिश तो करो, ये टिक टक से तो जान छूटे।
मारा सालों को। छोटी बाउंड्री का यही फायदा। देखें कितना अच्छा बच्चा है फखर, टन लगा वापस आ गया, किसी फील्डर को हिलने की जरूरत नहीं पड़ी। शाबाश शाबाश शेर बब्बर। ओए बड़ा अच्छा बॉल था यॉर्कर।
ओ बड़ा यॉर्कर मारा। तो देखें तो ये बेसिक बात है ना, बाकी बल्ले पे साइज पे भी मतलब इतना साइज हो इतनी विड्थ हो सारा वो भी असूल बने हुए हैं। गेंद की वैसे ही है, चेंज नहीं हुआ, स्टंप्स भी वैसे ही होने चाहिए, तो चेंजेस ऐसे ही आने चाहिए कि कुछ रूल्स चले बैट्समैन बॉलर्स की फेवर में आ जाएं, बाउंसर ज़्यादा कर दें, कुछ जो फील्डर बोला हुआ है जी इतने दायरे में इधर इधर इधर, तो वो उसमें उनको रिलीफ दिया जा सकता है। गेंदें भी अब दो नहीं कर दी हैं, नहीं गेंद अच्छी बल्ले पे आती है शुरू में, तो रूल्स, लेकिन ये तो बिल्कुल गेंद बेसिक्स उसी के रूल्स के खिलाफ है कि जी स्टंप्स ही एक एक और डाल दें, बेसिक्स को नहीं छेड़ना चाहिए।
लो जी ऑस्ट्रेलिया के चार आउट हो गए ऊपर नीचे।
ठीक है ना भाईजान, अच्छी बात है। अगर हमारा मुल्क कुछ मतलब नहीं कुछ अच्छा कर रहा, दूसरे तो कुछ अच्छा करें।
हैं?
मोहसिन भाई बोलो फिर 500 की फाइनल है, करें कंफर्म करें, जल्दी करो यार।
जल्दी क्या करें, मुझे क्या देंगे? 500 की तो ठीक है, डबल कर रहे हैं ट्रिपल कर रहे हैं, इस वक्त तो आपकी टीम जीत रही है। बोले
5000 कह रहे हैं, 500 नहीं 5000 की कह रहे हैं।
क्या? हाँ इस वक्त तो बड़ा आसमान पे, मुझे कितना मिलेगा? 50,000?
हाँ फिर ये बोलो ना यार।
हाँ तो और क्या, ऐसे थोड़ी है, इस वक्त तो नजर आ रहा है। अभी मैं किसी साइट पे जाऊं देखूं तो वो तो यही 119 पे चार आउट हो गए।
तो समीर भाई आप बहुत सियाने बन रहे हैं, मोहसिन भाई बेवकूफ़ नहीं है जो आप बनाना चाह रहे हैं।
नहीं नहीं, इसको मैं आज बताऊंगा बेट क्या होते हैं। इनके पास जरा ज्यादा पैसे हैं ना, इसको चमूने लड़ रहे हैं पैसों के। आज मैं बताता हूँ कैसे खेलते हैं। 44 पे स्मिथ गया और इंग्लिश साहब 3 पे। अच्छा मैं honest to God I am very surprised Rizwan के why Carey is sitting on the bench in the one dayers who has a century and a T20 keeper is playing.
हाँ, इंग्लिश को खिलाई जा रही है, इंग्लिश। आज तो अफगानिस्तान भी हम ही सपोर्ट कर रहा था,
चौका लें जी आप, आप चौका लें जी, छोड़े
बोल्ट थोड़ा सा घबरा गया।
बाबर का चौका लें।
लेकिन रिजवान साहब बोल्ट को मार पड़ रही है, वो हिलने नहीं दे रहा।
सऊदी डेंजरस है इस तरह की,
44 में 38 रन बोल्ट ने दे दिए, दो वाइडें भी। बोल्ट की तो आपने चटनी बना दी है।
वो डेंजरस है।
वो ढिल्ला शाह साहब कामयाब है। क्या कह रहे हैं उदय?
शाबाश शाबाश, मारो मारो इनको
35 ओवर में। अरे भाई उदय क्या कर रहा है यार तू, जितने दे सिर्फ हमें, तेरी मेहरबानी।
यार। ये forty nine point five नहीं सिक्स पे भी करेंगे तो मैं खुश हो जाऊँ।
point five, फोर्टी नाइन पॉइंट सिक्स।
हाँ तो भाईजान ओवर ओवर, अगर ये आखिरी गेंद पे पूरा करेंगे,
अच्छा स्लिप ही नहीं, आप अंदाजा लगाएं। चौका ले यार आप एक और यार, क्लासिकल ड्राइव।
वाह वाह ये वाह,
ये क्या कर रहा है, कभी उधर जा रहा है कभी उधर, ये पागल हो गया, ओए पागल हो गया मेरा बब्बर शेर ने चौका मारिया। ਅੱਜ ਬੜਿਆਂ ਦੀ ਟਿੱਲੋ ਹਿੱਲਣੀ है, पांच हजार डॉलर, आज तेरे डॉलर सारे मुन्ना हवाई च होने ने, तू फिक्र ना कर। आप मेरे कूलनेस कामनेस को नोट नहीं कर रहे बच्चों। देखिए I am very calm and cool like a lake, like a ocean, ऊपर से शांत, अंदर से अशांत। <laughs>
ऊपर से शांत अंदर से अशांत क्या है।
अशांत यानी कि तुम अंदरों घबराया हो तो ठीक है। ओम शांति ओम, ओम शांति ओम।
अच्छा जी, वो पूछ रहे हैं समीर साहब पांच हजार पे, तो फिर आपको पचास देने पड़ेंगे अगर आप उन्हीं
उसको देने पड़ेंगे।
को कह रहे हैं।
हाँ फेवरेट वो है,
तो अब आप बताएं आप क्या कहते हैं। हाँ नहीं, वो कह रहे हैं ना कंफर्म कराओ मोहसिन भाई से रिजवान भाई, तो मैंने कहा कि अभी बताएंगे।
तो बताए ना क्या कहता है, तो कितने देगा आप बता भाई।
राकेश पटेल जी का मैसेज है, लिखा है इन्होंने कुछ नहीं है। शुभंकर दास जी क्या कह रहे हैं? और शुभंकर दास जी कह रहे हैं हाँ हाँ भाईजान, मैंने ये नहीं बोला कि पचास नहीं सौ आर एस लगाओ, मैंने बोला हूँ कि पचास रन लगाए लिए लगाए। हाँ मैं आपकी बात समझ गया हूँ कि नंबर वन रैंकिंग का बैट्समैन है तो उस पर सौ की बात करें, ये करें। और आप इतना जल्दी पढ़ते हैं कि मीनिंग नहीं, I got your meaning. मैं तो लगाने लगने के चक्करों में मतलब नहीं पढ़ता ना कि वो जो दोस्त कहते हैं उनको मैं तो कहता हूँ अवॉइड ही करो। मैं वो बात कर रहा था, मैं आपकी बात समझ गया हूँ कि नंबर वन रैंकिंग का बैट्समैन है तो पचास नहीं फिर तो सौ पे लगाना चाहिए। लेकिन अब आप खुद समझदार हैं, जो सौ पे फिर सौ पे तो फिर नहीं ना होता। पाजी वेयर is कुदरत का निज़ाम?
सिंगल बना बड़ी मुश्किल से।
परागत सिंह लंदन, परागत सिंह लंदन साहब
अच्छा सेंटनर लगा दिया इन्होंने, देखो उसने तीन इतने कमाल के ओवर किए और उन्होंने सेंटनर लगा दिया बाबर की वजह से, Saudi को हटाया।
फास्ट बॉलर, fast फास्ट बॉलर इनके पास कम है ना। पाजी वेयर is कुदरत का निज़ाम? पाजी अजय तक कोई नहीं आया
वो किसी चैनल ते बैठा होया हुण, पता नहीं केड़े चैनल ते,
सर, पहले वो न्यूजीलैंड के साथ था।
चैनल भी इत्थे बहुत ने ना।
आउटफील्ड फास्ट है, दायरे से निकल गई तो बस फिर निकल गई। छक्का छक्का।
या तेरी ऐसी की तैसी, बाबर स्पिन पे फंसता है, लेफ्ट हैंडर पे फंसता है।
ए
लो जी छह रोज बैग फेंक दिया।
हाँ जी।
आज इनकी चटनी बनाओ। समीर भाई घबराए तो नहीं? पांच हजार पे पचास हजार कुछ ज्यादा तो नहीं आपकी टीम जीत रही है। आज धागे खोलेंगे हम इस न्यूजीलैंड के, आप देखते जाएं।
अच्छा, रेयर बैट बॉल बाय और very excellent execution by Babar Azam, excellent execution.
ठीक है, सिंगल भी लिया फिर आखिरी बॉल पे। छप्पन आठ में, आठ छिक अड़तालीस,
बस आठ ही की चाहिए एवरेज भाईजान।
आठ सत्ते छप्पन, सात से जा रहे हैं आप तो ठीक जा रहे हैं आप।
हाँ, विकेट से नाइन रखें तो सात तक।
तो भाईजान सात की एवरेज से आप जा रहे हैं तो एंड पे हम मारेंगे।
हिमांशु शर्मा कहेंगे Fakhar is hitting sixes like मक्खन, प्लीज दिल ना हारे।
कौन
कह रहे हैं फखर मक्खन मलाई की तरह छक्के मार।
और कौन दिल आ रहा है भाईजान? आप देखें आज कोई दिल शिल नहीं, आज कोई ड्रामे वाला नहीं चलेगा। नो बकवास, ओनली दिल दिल पाकिस्तान और दिल दिल हिंदुस्तान मिलके जोड़ के आप हमारी सिर्फ आप वहां पे करें हमारी बैकिंग, कल फिर हम आपकी करेंगे बैकिंग।
सब
शाबाश, आज नहीं छोड़ना। ये देख लें आप ही के खिलाफ आएंगे, अब आपकी मर्जी है आप किसके साथ खेलना चाहते हैं।
अच्छा, एक तो ये बवुमा की जगह फुलकवायो लगा, लेकिन मैंने अभी देखा है कि इस, इसको डेंटिस्ट के पास जाना चाहिए, दांतों के बीच में काफी गैप बन गया इसके। यार हाँ चलो ठीक है, ठीक है, आठ पे छप्पन।
आठ सत्ते छप्पन ही होते हैं भाईजान।
दिल ना हारे हिमांशु शर्मा जी, दिल तो अब बच्चा है जी, थोड़ा सा कच्चा है जी, 400 रन बोर्ड पे लगे हैं जी, तो थोड़ा सा तो फिर बनता ही है ना। तो 400 तो हिस्ट्री में देखें 400 प्लस एक ही दफा चेज हुआ है, तो फिर आज इनको वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना पड़ेगा, वर्ल्ड रिकॉर्ड तो करना पड़ेगा।
अब कौन आ गया जी? फिर स्पिनर है कि फास्ट है? हेलो जी, अब सऊदी को इधर से ले आए हैं यार, ये बड़े तेज है।
सऊदी, सऊदी बहुत डेंजरस है।
नहीं नहीं, सऊदी, सऊदी टीम सऊदी को एंड चेंज कराया, बटलर वाले ऐब है, सऊदी वाले ऐब है, बोल्ट वाले एंड पे लेके आए हैं।
अच्छा सऊदी, इनको चाहिए कि ये ना इसको विकेट ना दें, ये विकेट ये डेंजरस है। और आज इनके पास दो फास्ट बॉलर हैं बस।
पचास कर गया जी लेबुशैने, दो विकेटें आते ही ले गया आदिल रशीद।
आज वैसे इनको ना वो उसको खिलाना चाहिए था,
किसको?
फर्गूसन को,
नहीं वो जेमिसन,
जेमिसन को, या फर्गूसन तो इंजर्ड है, जेमिसन को खिलाते आज ही।
फर्गूसन तो इंजर्ड है। हाँ भाई रचिन रविंद्रा छा गया भाई, लड़के तू छा गया लड़के। मुस्कुराहट भी बड़ी कातलाना है। वो समीर भाई कह रहे थे कि रचिन को हम ले लें, कौन कह रहा था?
कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट हाँ,
कोई कह रहा था ना उस दिन। दो नहीं बनते भाईजान, दो वाला चक्कर ही नहीं है।
उन्होंने तो बड़ी दुखियाँ ली हैं।
उन्होंने लिया ना, हमने नहीं ना ली।
चौका, अब चौका आ गया जी, चौका आ गया, चौका चौका।
ले भाईजान चौका ले, ले जी चौका ले, फखर का चौका ले। इसने बड़ा तंग किया हुआ था कुकड़ ने, मार ही नहीं खा रहा था। तीन ओवर पांच रन और एक विकेट भी ले गया था डड्डू जा। सिक्सेस तो अभी आने हैं भाईजान, हिमांशु शर्मा साहब अभी बहुत सारे छक्के चाहिए हमें,
तो 46 के जवाब में आपके 7 चौके आ गए, तो आपने बस हाँ
घबराना नहीं है। पचास पूरे चौके करने हैं आपने, इनकी दुम्बी बनाना है आज। आज मैं चाह रहा हूं समीर भाई अपने कमरे में लॉक्ड होके, अब पता नहीं बाल है कि नहीं, ये, ये क्या हो गया, क्या हो गया, देखते देखते। अच्छा वो चाह रहे थे आज हमारे चेहरे पे जो है ना वो गुस्सा हो, हम जनाब आज जनाब उछल रहे हो, कूद रहे हो। आज he is very disappointed, we are relax, chilled. एक और चौका लें आप यार, एक और लें।
वाह जी 8 चौके।
ऐसी कितना सी और चक दा फटे। और समीर भाई पांच हजार के चार हो गया।
ये छक्का है यार, आप चौका कह रहे हैं यार।
और छिक्का, सॉरी छिक्का सिक्सटी वन था, मैं छक्का ले आप। ओ भले भले मेरे बब्बर शेर, मुआ, मुआ, मुआ।
बाबर कह रहे हैं यार तू किवें छक्के मार लेना है जी यार।
अभी तो बॉडी से दूर है, अभी बॉडी से दूर है,
ओ दूर है, स्लो बॉल, स्लो बॉल थी। ओ जंप बड़ा मारा है, ओए होए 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 ओए होए होए।
फिर भी बहुत ऊपर था। एक और, एक और, आज जियो मेरे शेरों, शाबाश। हाँ, ये, ये, ये चीज, ये सपोर्ट करो पाकिस्तान को। नौ ओवर हो गए जी, ठीक है, we don't mind. Sixty seven in nine है जी, ठीक है।
हाँ हाँ ठीक है, द- दस में अस्सी हो जाए।
नौ सौ तिरसठ, सात से ऊपर चले गए आप अब, हैं? आपने टेंशन नहीं लेनी है, आप ऐसे डाउन है आज, आप मुझसे प्रेरणा लें, फोकस शिफ्ट करें आप।
भाईजान बस
देखिए मैं कितना रिलैक्स हूं आज, हैं?
सही बात लग रहा है।
तो आप आज देखें समीर भाई का हजार डॉलर जाता कहाँ है।
धार्मिक पटेल जी
और यार छोड़े पैंतीस ओवर को भाई।
यार पचास में जीत जाए तो मुझे कबूल है, पैंतीस में यार, पैंतीस वाली बात भूल जाओ यार।
अरे यार आज नहीं चाहिए हमें प्रगत सिंह साहब, आज हमने मैं ये स्कोर चेज करना है, ऐसी की तैसी आज।
दिल्लू साहब
आज ये जितना हमें दीवार से कॉर्नर्ड किंग्स और कॉर्नर्ड टाइगर वुंडेड फलाना, आज ये स्कोर पूरा करना है।
लंदन वाले परागत साहब,
और बाबर ने आज डेढ़ सौ मारना है और फखर ने दो सौ मारना है। पीछे जो दस पंद्रह है वो आप कराना जाके यार, मेहरबानी करना।
नो मैं मैं कर लूंगा, टेंशन नहीं होगा।
हाँ आज नहीं छोड़ना। बाबर ने सिंगल लिया जी,
The God साहब कह जी मौसम भाई if New Zealand win you will go back to your prediction to lose. नहीं भाई इन्होंने कह दिया जीतेगा, लूज वाली प्रेडिक्शन खत्म हो।
कौन कह रहा है? गॉड साहब आपका नाम इतना अच्छा है, मेहरबानी करें, हम बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं God.
Rain started where is live? मैं
Where I live in Bangalore.
चलो उधर की का पता नहीं है, इधर तो ठीक ही चलना।
यार आप ज, कौन है ये?
चौका पड़ा, चौका
ये ब्लिस्टर साहब, आप क्यों हमें आउट कराने पे छक्का लें यार, क्या चौका चौका कर रहे हैं आप, छक्का लें।
छक्का पड़ा, छक
आ, कोई नहीं विलियमसन, तू घबराना नहीं है, तू मुस्कुराने वाली सरकार है।
सैटनर को छक्का। अच्छा पहले बीस ओवरों में उनका छह का रन रेट था वैसे।
ए तेरे की ले, ए ले, ए ले, ए ले स्टेडियम के अंदर ले।
हाँ
और बताएं विलियमसन, तूने घबराना नहीं, चार सौ रन है, तूने नहीं घबराना मेरा भाई।
यार फखर कोई आज कोई बीस को छक्के मार जाए यार।
सिंगल ले, सिंगल ले, बीस छक्के ठीक है, शाबाश मेरा बब्बर शेर, इन्हां दी ऐसी दी तैसी। समीर भाई किधर हो यार, कोई मैसेज तो करो यार, गायब हो गए हो भाई।
वो कोई फॉलो ऑन भी करा रहा था।
हाँ फॉलो ऑन, ये लो सिंगल लो, वेरी गुड, शाबाश, ठीक है ठीक है, गुड गुड गुड।
सिंगल ना मिस करो, छक्के चौके के बाद सिंगल डबल सिंगल डबल, एक और दो wicket they will collapse like cards.
ओ चलें, जब कोलैप्स होगा फिर देखेंगे भाई।
ब्लिस्टर साहब आप डराने वाली बातें ना करें यार प्लीज।
हाँ ये रिजवान फिर टेंशन में आ जाते हैं, मुझे तो आप टेंस कर नहीं सकते, कोशिश करके देख ले।
सही बात है। मैं नाश्ता भी नहीं किया सुबह से, मैं कहा मैंने टीवी के सामने से हिलना नहीं है और आप पहले ही मुझे टेंशन। अरे मौसम भाई अश्लील हरकतें करना करें भाई, इन्होंने क्या अश्लील हरकत कर।
भाईजान आपको कौन सी मेरी हरकत में अश्लील लगा है?
हेलो जी कुदरत का सब शमा टीवी में है।
मैं अश्लील वाली कर लेता हूँ,
आ, ठीक है जी। आ, तिवारी अंकल, विनाश तिवारी अंकल हेलो जी कुदरत का निज़ाम सब शमा टीवी में, ये समझ नहीं आई आपकी मुझे बात।
सब टीवी में ही है।
अच्छा टीवी में।
शुभंकर
आयुष्मान मिश्रा साहब जब फिलिप्स आएगा ना उस वक्त बताइएगा, ठीक है।
दस में पचहत्तर भाई, ठीक ठीक है।
हाँ हाँ, दस में पचहत्तर, साढ़े सात की औसत से जा रहे हैं आप, और क्या चाहिए? नहीं सात, सेवन पॉइंट समथिंग,
आ, आ, हाँ नहीं साढ़े सात ही है ना भाई, सेवन
नहीं नहीं साढ़े सात कहाँ है यार, हाँ साढ़े सात, ठीक है, साढ़े सात है, ठीक है, ठीक है मेरे बब्बर शेरो।
साढ़े सात है ना। तो अगर ये बीस ओवरों तक सात के हिसाब से भी जाते हैं तो that would be fine, that would be fine.
एक सौ चालीस हो जाता है, डेढ़ सौ हो जाए बीस में, मैंने भी इतना ही कहा था, दो सौ तो ऐसे ही जरा, डेढ़ सौ भी ठीक है।
Shubhankar Das कहते हैं भाईजान let's just enjoy the batting at the moment, उम्मीद नहीं बाद में बाद में दर्द होगा। ये लोग आपको चालीस ओवर तक फील गुड कराएंगे, फिर आपका दिल यार कोई चालीस ओवर तक कोई फील
फखर जमान ने इमरान नजीर का मोस्ट सिक्सेस का रिकॉर्ड तोड़ दिया
वर्ल्ड कप में पाकिस्तान के लिए।
और इमरान इमाम जो है वो माजरत ही है।
तो
पारस पटेल साहब आपकी क्या बात है,
तो
सिक्स विक्स उसके बस का काम नहीं है छक्के मारना।
तो शुभंकर देश जी दास जी अभी देखते हैं कि हमारा देश क्या करता है,
दाश नहीं नहीं अच्छा करेगा, वहां सपोर्ट मैंने देख लिया है, बड़ी अच्छी है।
एंड तक जाए फाइट तो करे, जितने छक्के खाए हैं कुछ मारे तो सही।
हाँ ब- बराबर करें, बराबर करें, शाबाश, नहीं छोड़ना इनको।
चौकों का हमें नहीं पता, लेकिन छक्के तो हमने आठ के जवाब में पांच मार दिए।
दो बॉलें फिर निकल गई। अब कौन आया जी? अब ग्लेन फिलिप्स को लगा दिया इन्होंने।
तीन डॉट वाले, ये केड़ा है यार, ये केड़ा डॉट वाला, डॉट वाला कौन
फिलिप्स, फिलिप्स
आज आगे फखर।
तीन डॉट्स हो गई हैं।
चलो ये फिलिप्स को ले आया, फिलिप्स बड़ा वैसे ठीक नहीं लगा मुझे, लगा कि सोडी मोडी को लेके आएंगे।
अच्छा है, ये विकेट निकाल जाता है आराम खोर ना,
हाँ वो लेफ्ट ही आगे इसको, हाँ हाँ हाँ
अच्छे बॉल कर रहा है,
ओ ओ
चार बॉलें निकाल गया भाईजान।
वाह जी वाह।
ये इनके उतरवाओ इससे कि वो लग रही है आंखों पे ना, चमक आ रही है
चलो खैर आई, अगर इसको मुश्किल हो रही है तो सिंगल ले ले, बाबर को दे दे।
भाईजान। चार बाला तो निकल गई हैं, उनके मुश्किल हो रही। छक्का लगा इसको, ऐसी की तैसी इसकी लगा छक्का है।
हाँ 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 ओ ओ ओ
ये विकेट टू विकेट बॉल करता है ना, ये होता है फायदा।
ओ ओ ओ ओ विन प्रेडिक्टर कह रहा है पाकिस्तान का दस परसेंट चांस है।
चलो दस भी बहुत है भाईजान, जीरो तो नहीं है ना।
पांच डॉट बॉलिंग कर गया,
पांच डॉट कर गया भाई,
बहुत बहुत डेंजरस है यार ये,
बहुत डेंजरस है भाईजान।
ये पार्ट टाइमर है, ये मेडन ओवर कर गया जी,
चलो ठीक है, कोई बात नहीं, मेडन हो गया।
मेडन ओवर कर गया यार। हाँ जी भाईजान,
वाह जी वाह।
बस जी दोस्तों फिर देखो, फिर आप भी, फिर हम भी आपसे इजाज़त ले लें। इधर तो मेडन ओवर शुरू हो गए।
तेरे दोस्त बड़े आते हैं।
I will say Babar and Fakhar will make 250 run combined. Rishabh Bains जी, अगर ऐसा तो कुछ करना ही पड़ेगा ना फिर। ये पता नहीं थंब डाउन क्यों आ गया आपके मैसेज पे, आपके मैसेज पे क्यों आ गया थंब डाउन? ढाई सौ तक अगर ये चले जाए तो I will take it, absolutely I would love to take it if they <laughs> reach to 250, 250 run partnership. तो ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं माड़ा, कोई बात नहीं, कभी कभार हो जाता है मेडन ओवर भी, आपने घबराना नहीं है। ओम बच्चू साहब ने लिखा नहीं है कुछ। आ, अच्छा जी, can it's raining heavily will reach stadium DLS method जी, बीस ओवर वाला वो हो जाएगा कंधारी साहब। चलो देखते हैं जी कंधारी साहब फिलहाल तो दूर है।
बस विकेट ना गिराए।
तो फिर दोस्तों आप भी देखो मैच, आ, कोई फाइट करे पाकिस्तान। 400 बहुत ज़्यादा रन खाए इन्होंने, 340, 350, लेकिन काम जो ऊपर 60 रन ऊपर पड़े हैं ना, 60-65 रन, तो उसकी वजह से अब जाहिर है कि न्यूजीलैंड जो है काफ़ी फेवरेट पोजीशन पे है, but at least they should show some fight, this is what we want. तो फिर अभी आप से इजाज़त चाहते हैं, मिलते हैं आपसे मैच के बाद।
सही बात है,
और आपको पता है कि इस टाइम पे दो दो मैच चल रहे हैं, तो दूसरी तरफ जो है वो एक सौ बावन पे चार है उनतीस ओवरों के बाद ऑस्ट्रेलिया के। See you in a while, I mean after the match.
ठीक जा रहे हैं।
Take care, bye bye, love you.
ओ आ गया है फिर से देखो, एक ही लक्ष्य है अब तो, हर जुबां पे ये लफ्ज चढ़ा है, हो जश्न ये।